So guys welcome back once again, मैं हूं अभिषेक और आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं chapter 3 pair of linear equation in two variable. ये जो चैप्टर है ना, ये बहुत इजी चैप्टर है। इस चैप्टर की exercise 3.1 को आज हम लोग सॉल्व करने वाले हैं। मगर 3.1 को सॉल्व करने से पहले मैं आपसे कहूंगा कि भैया आप इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन वीडियो जरूर देख लेना। अगर आपने इंट्रोडक्शन वीडियो देखा ना तो आपको ये एक्सरसाइज इजी से भी आसान लगेगी। तो देखो यहाँ पर जो exercise 3.1 है, इस एक्सरसाइज के सारे क्वेश्चन इसी वीडियो में आज हम लोग कंप्लीट पढ़ेंगे। ओके, तो शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर यहाँ पर 1 से। यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर 1 है ये कह रहा है from the pair of linear equation in the following pair, sorry in the following problem and find their solution graphically. यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है कि जो ये प्रॉब्लम दी गई ना, इस प्रॉब्लम से लीनियर इक्वेशन बनाओ, फिर उसके बाद इसको सॉल्व करो ग्राफ में। बस हमें ये करना है। अब ग्राफ में सॉल्व करने के लिए ना आपके पास ग्राफ पेपर होना जरूरी है। आप ग्राफ पेपर में सॉल्व करोगे, हम नॉर्मल पेपर में सॉल्व करेंगे क्योंकि मेरे पास ग्राफ नहीं है इस समय। ओके, तो चलो यहाँ पर question number 1, ten student of class 10 took part in mathematic quiz. If the number of girl is 4 more than the number of boys, find the number of boys and girl who took part in the quiz. Question कह रहा है कि 10 स्टूडेंट ने जो कि Class 10 में थे उन्होंने पार्टिसिपेट किया है मैथ क्विज में। ठीक है, क्वेश्चन ने ये बताया कि यहाँ पर जो गर्ल है ना वो बॉयज से 4 ज्यादा है और गर्ल और बॉय कितने हैं ये फाइंड करके बताओ। क्वेश्चन समझ में आया? फिर से देखो, तो Class 10 में कुछ 10 बच्चे थे जिन्होंने पार्टिसिपेट किया था मैथ क्विज में। क्वेश्चन कह रहा है if the number of girl is 4 more than number of boy, मतलब कहने का ये है कि जितने भी बॉय हैं पार्टिसिपेट कर रहे हैं उससे 4 ज्यादा गर्ल हैं। सपोज दैट 10 बॉय ने पार्टिसिपेट ले लिया, सपोज बोल रहे हैं, ठीक है, तो जो गर्ल होंगे ना वो 14 हो जाएंगे। अगर 20 बॉयज होंगे ना तो गर्ल हो जाएंगे 24 हो जाएंगे। क्लियर है? क्योंकि यहाँ पर क्लियर बोल दिया कि 4 more than the number of boys. Got it? चलो आगे कह रहा find the number of boys and girl who took part in the quiz. Question ने कहा है कि ये बताओ कितने बॉय और कितने गर्ल ने यहाँ पर पार्टिसिपेट किया है, ये हमें बताना है। गॉट इट? समझ में आ गया? चलो अब कैसे करेंगे, देखो इस क्वेश्चन से पहले हमें बनानी पड़ेगी लीनियर इक्वेशन। लीनियर इक्वेशन के बाद हमें ग्राफ में रिप्रेजेंट करना होगा। कैसे बनाएंगे उसको देखो। वेल, अब इसके सोल्यूशन को करने के लिए ना हमें समझना पड़ेगा क्वेश्चन ने पूछा क्या। क्वेश्चन ने पूछा था find the number of boys and number of girls. जो भी चीज क्वेश्चन पूछेगा ना सबसे पहले उसी को ही लेट कर लो। तो यहां पर लिखेंगे let the number of boy, ठीक है, नंबर ऑफ बॉय कर लो या फिर गर्ल कर लो, आपकी मर्जी, ठीक है। गर्ल कर लिया हमने, यहाँ पर गर्ल को लेट कर लिया है एक्स, ठीक है। इसी तरह हमने लेट कर लिया लेट द नंबर ऑफ, यहाँ कर दिया हमने बॉयज, तो जो नंबर ऑफ बॉय है उसको हमने लेट कर लिया यहाँ पर वाई। आप एक्स, ए और बी भी कर सकते हो एक्स वाई की जगह पे, आप कुछ भी लेट कर लेना, आपकी मर्जी, ठीक है। चलो तो ये तो हमने लेट कर लिया। अब क्वेश्चन ने क्या कहा था, क्वेश्चन ने यहाँ पर कहा था टोटल जो हमारे पास स्टूडेंट है, यहाँ लिख दिया हमने टोटल, टोटल यहाँ कर दिया नंबर ऑफ, यहाँ कर दिया हमने स्टूडेंट।
टोटल नंबर ऑफ जो स्टूडेंट है वो हमारे पास है 10, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो रहा है कि x मतलब बॉय को और गर्ल को दोनों को मिला के जो टोटल स्टूडेंट है वो हमारे पास 10 है यहाँ पर। गॉट इट। चलो अब इसके बाद क्वेश्चन ने ये कहा था, इसको पहले पहली इक्वेशन बोल दो, ये हमारी पहली इक्वेशन है। अब क्वेश्चन ने ये कहा था कि जो गर्ल है ना हमारे पास वो बॉय से 4 ज़्यादा है, ठीक है। क्या कहा था, नंबर ऑफ गर्ल, यहाँ लिख दिया number of girl is more than, is more, more than the number of, the number of, यहाँ पर हो गया हमारे पास बॉयज। क्लियर हो गया। तो हमारे पास जो गर्ल थी ना वो 4 ज़्यादा थी, कितनी ज़्यादा थी, 4। तो हमारे पास जो गर्ल हुई वो x, ठीक है, इक्वल्स टू हो जाएगा y प्लस फोर। अब ये चीज़ तो समझ में नहीं आ रही होगी, अभी हम बताते हैं। देखो क्वेश्चन ने क्या कहा था कि हमारे पास जो गर्ल हैं वो बॉयज से 4 ज़्यादा है, तो बॉयज़ कितने हो गए, y, 4 ज़्यादा मतलब 4, तो टोटल जो आएगा ना वो कित-, क्या हो जाएगा, वो हमारा गर्ल हो जाएगी। क्लियर हो गई इतनी बात, ये बात समझ में आ गई ना। फिर से देखो यहाँ पर y का मतलब हो रहा है बॉय और प्लस फोर हो रहा है। क्वेश्चन ने कहा था बॉय से 4 ज़्यादा हो जाएंगी वो हमारी गर्ल है, ठीक है। तो वहीं पे हमारी इक्वेशन ये बन गई। अब इसको बोल देंगे ये हमारी दूसरी इक्वेशन, समझ गए। अब जो हमारी दो इक्वेशन आ चुकी हैं तो इसके बाद हम लोग बनाएंगे टेबल। अब टेबल कैसे बनाई जाती है उसको हमें थोड़ा सा देखना पड़ेगा। यहाँ पर हमने बना दिया कुछ इस तरीके से टेबल, गॉट इट, ये हो गया। अब हमें यहाँ पर x की वैल्यू और y की वैल्यू लिखनी होगी। अब कैसे लिखेंगे वो हमें समझना होगा, ठीक है। ये हमने बना दिया। सबसे पहले लेते हैं हम लोग पहली वाली इक्वेशन। जो पहली इक्वेशन है वो है हमारे पास x plus y equals to हो गया हमारे पास 10। क्लियर हो गया। अब हम क्या करेंगे, x या y में से किसी भी एक को इक्वल के इस साइड भेज देंगे, आपकी मर्जी, किसी को भी भेज दो। हमने यहाँ पर x को भेज दिया तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास 10 माइनस एक्स हो गया, ठीक है। अब हमें y की वैल्यू चाहिए तो हमें x की वैल्यू कुछ ना कुछ अपने मन से पुट करनी है। अब हमें ऐसी वैल्यू यहाँ पर पुट करनी है कि जब हम लोग इसे सॉल्व करें ना तो हमारे पास फ्रैक्शन में ना आए, बस ये बात याद रखना, ठीक है। अभी तो फ्रैक्शन में नहीं आएगा क्योंकि डिवाइड में कुछ है नहीं, जब कभी भी डिवाइड में होता है तब फ्रैक्शन में आता है। चलो, मगर ये पॉइंट आप हमेशा याद रखना कि हमें कुछ ऐसी वैल्यू पुट करनी होती है कि जो हमारा सोल्यूशन आए ना वो फ्रैक्शन में ना आए, मतलब कि डिवाइड में ना आए, ठीक है। चलो अब इसे करो, हम मान लेते हैं यहाँ पर हमने पुट कर दिया है, पुटिंग x की जगह पे हमने कर दिया है 1 कर दिया, ठीक है, या फिर हमने 1 ना किया, यहाँ पर कर दिया 5 कर दिया, कुछ भी कर दो। चलो 5 किया, अब इसको हमने सॉल्व किया तो y इक्वल्स टू आ जाएगा 10, यहाँ पर हो गया माइनस फाइव हो गया। अब इसको सॉल्व कर दोगे तो क्या आ जाएगा, 5 आ जाएगा, ये हो गया हमारे पास। तो y की वैल्यू हमको 5 मिल गई, समझ गए आप। अब हमें क्या करना है, अब इसी तरीके से हमें 3 बार करना है। क्या करना है, 3 बार करना है। तो जैसे कि अभी हमने x की वैल्यू 5 लिख-, लिखी तो y भी हमको क्या मिल गई है, 5 मिल गई है। अब ऐसे ही करना है हमें तीनों में।
तो यहाँ पर फिर से आ जाओ, अब हम लोग y की जगह पे x की जगह में कुछ और पुट करके देखते हैं। अब हम लोग फोर पुट कर देते हैं, तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास y equals to ten minus four, ठीक है। तो यहाँ पर y इक्वल्स टू आ गया हमारे पास सिक्स। अब एक बार और करो तो यहाँ पर x की जगह पे हम पुट कर देते हैं सिक्स कर देते हैं, चलो तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास y equals to ten minus six equals to आ गया फोर, ठीक है, ये आ गया। तो यहाँ पर लिखेंगे हम लोग x की जगह में फोर, y की जगह में सिक्स और x की जगह में सिक्स, y की जगह में फोर कर दिया। ये बन गई हमारी टेबल, और किससे बनी है, पहली वाली इक्वेशन से। अब हमें इस वाली इक्वेशन से भी बनानी है, दोनों से बनानी है। तो अब दूसरी वाली इक्वेशन को यहाँ पर ले लो और यहाँ पर लिखो x equals to y plus four. यहाँ पर अब इसमें कुछ चेंजमेंट करने की नहीं ज़रूरत है, क्योंकि x बराबर है y प्लस फोर की, तो इसका मतलब यहाँ पर हमें y की वैल्यू कुछ ना कुछ पुट करनी है। तो y की वैल्यू हम क्या पुट कर दें, ये आपकी मर्जी है। तो हम यहाँ पर सबसे पहले y की वैल्यू पुट करने जा रहे हैं, वन कर देंगे, ठीक है। अब हमने वन पुट की तो x इक्वल्स टू आ गया हमारे पास वन प्लस फोर, यहाँ पर आ गया हमारे पास फाइव, गॉट इट, ये हो गया। अब हम x की वैल्यू वन नहीं पुट करेंगे, सॉरी y की वैल्यू अब वन नहीं पुट करेंगे, कुछ और पुट करने जा रहे हैं। सपोज दैट यहाँ पर हमने कर दिया है टू कर दें, आ, कुछ भी कर सकते हैं, चलो टू कर देते हैं, टू कर दिया तो यहाँ पर आ गया x इक्वल्स टू वाई की जगह पे टू प्लस फोर, यहाँ पर आ गया हमारे पास x की वैल्यू सिक्स आ गई, हमको ये मिल गई, ठीक है। चलो अब हम क्या करते हैं, अब हम यहाँ पर पुट कर देते हैं, जैसे कि y की जगह पे हमने कर दिया है टू कर दिया, थ्री कर दो, कुछ भी नंबर पुट कर दो, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पर x इक्वल्स टू कर दिया हमने थ्री प्लस फोर, यहाँ पर x आ गया हमारे पास सेवन, ये आ गया। तो हमने ना यहाँ पर वैल्यू निकाली। अब हम लोग बनाएंगे टेबल, ये रही हमारे पास टेबल। अब इसमें x और y की वैल्यू पुट करो, ये x हो गया, ये y है। अब x की जगह पे हमने सॉरी y की जगह में जब हमने वन पुट किया तो x हमको फाइव मिला था। फिर हमने x y की जगह में टू पुट किया तो हमें x सिक्स मिला। फिर हमने x की जगह में सेवन पुट किया, सॉरी y की जगह पे सेवन पुट किया, ओहो सेवन किया तो हमें y मिल गया है यहाँ पर, आ, क्या हो गया, y की जगह पे थ्री पुट किया तो x हमको मिल गया सेवन। ये हो गई हमारे पास टेबल, ठीक है। चलो अब जब हमारे पास दो टेबल हमें मिल गई हैं तो इसके बाद हमें ना इसे ग्राफ में रिप्रेजेंट करके दिखाना होता है। तो ग्राफ में रिप्रेजेंट करने के लिए आपके पास ग्राफ पेपर होना ज़रूरी है। हमने अपना ग्राफ बना लिया यहाँ पर, ठीक है। ये रहा ग्राफ और एक ये रहा ग्राफ, दो ग्राफ बनाए क्योंकि इसमें दो पार्ट है ना इसके लिए। तो चलो इसको देखो, यहाँ पर हमारा ये जो है ना ये एक्स एक्सिस होता है, ठीक है, ये हमारी वाई एक्सिस होती है। इतनी बात क्लियर है। अब अपने टेबल को देखते जाओ और इसमें वैल्यू को पुट करते जाओ। यहाँ पर देखो क्या लिखा हुआ है, फाइव फाइव लिखा हुआ है। तो फाइव फाइव कहाँ पर आ रहा है, X भी हमारे पास फाइव है, y भी हमारा फाइव है। X ये हो गया हमारे पास, y हमारे पास हो गया, ये हो गया। अब ये दोनों देखो कहाँ पर मिलेंगे, अप्रॉक्स इस पॉइंट में मिलेंगे। देखो आप ग्राफ में बनाओगे ना तो आपके ग्राफ बिल्कुल क्लियर बनेंगे, पॉइंट टू पॉइंट बनेंगे। अगर इस तरह की बनाओगे तो आपके पॉइंट ना थोड़े इधर उधर हो जाएंगे। चलो ये हमने मान लिया कि ये हमारे पास एक पॉइंट मिल गया, ये हो गया हमारे पास फाइव कॉमा फाइव हो गया, समझ गए। चलो आगे आ जाओ, x हमारे पास फोर है, ठीक है, ये हो गया फोर, और y हमारे पास सिक्स है, सिक्स हमारे पास ये है, तो ये हमारे पास कहाँ पर मिलेगी फोर और ये सिक्स, ये मान लो ये कहीं इस पॉइंट में मिल जाएगा। Y सिक्स है, ये फोर है, अगर हम इसको देखें तो ये पॉइंट हमने थोड़ा सा गलत बना रखा है, यहाँ कहीं मिलेगा, ठीक है, ये आ जाएगा, समझ गए। चलो अब यहाँ पर आ जाओ, सिक्स और फोर है, सिक्स हमारे पास x है, ये है, और फोर हमारे पास y है, तो ये हमारे पास कहाँ मिलने वाले हैं, इस पॉइंट में मिलेगा। ये हो गया हमारे पास एक और पॉइंट, ये ये हो गया, क्लियर हो गई इतनी बात। ये तीन पॉइंट हमें मिल गए। अब हमें जो ये तीन पॉइंट मिले ना, ये किस इक्वेशन से, ये हमारी x equals to y plus four वाली इक्वेशन से थे, इससे sorry sorry x plus y equals to ten वाली से थे। पहले इसमें हम लाइन खींचेंगे एक ऐसे, और यहाँ पर ऐसे हमने बनाया। देखो ये कम पड़ रहा ना, अब इसको हम थोड़ा सा बढ़ा देंगे तो ये ऐसे जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा सेवन, फिर यहाँ पर हो जाएगा एट, यहाँ पर नाइन, ऐसे ये बनेगा, ठीक है। चलो अब देखो ये जो लाइन बनी है ये बनी है इक्वेशन से x plus y equals to ten से, तो यहाँ पर हमें लिखनी भी पड़ेगी इक्वेशन जो कि है x plus y equals to ten, got it. अब यहाँ पर जो दूसरी हमें दिख रही है टेबल वो है फाइव वन, x हमारे पास फाइव है, ये हो गया, और वन हमारे पास y है जो कि आएगा हमारे पास इस पॉइंट में, ठीक है, ये हो गया। अब x हमारे पास सिक्स है, ये पॉइंट है, और y हमारे पास टू है, और ये आ जाएगा हमारे पास इस पॉइंट में, यहाँ पर कहीं पे आ जाएगा, ठीक है। अब x हमारे पास सेवन है, ये पॉइंट है, y हमारे पास थ्री है, और ये हो गया हमारे पास ये वाला पॉइंट, इधर इस पॉइंट में यहाँ पर हमारा सेवन मिलेगा, ओके, यहाँ पर, ठीक है, ये हो गया। अब इन तीनों को हम फिर से मिला देते हैं, ये हो गई हमारे पास लाइन। अब ये जो लाइन हमारी बनी ये किस इक्वेशन से बनी है, ये बनी है x equals to y plus four से बनी है। इतनी बात क्लियर हो गई। अब देखो ये दोनों किस पॉइंट में मिल रही हैं, ये दोनों हमारी मिल रही हैं सेवन, ये देखो सेवन कॉमा थ्री, ठीक है। अब देखो जो ये सेवन है ये x है, और हमेशा x को पहले लिखते हैं, y को बाद में लिखते हैं। अब जिस पॉइंट में ये दोनों आपस में इंटरसेक्ट कर रही हैं वही होगा हमारा आंसर, समझ में आ गया। तो यहाँ पर हमारा क्या आंसर हो जाएगा, x सेवन हो जाएगा और y हो जाएगा हमारे पास थ्री, y इक्वल्स टू थ्री हो जाएगा। अब हमने x को क्या लेट कर रखा था, हमने x को लेट रखा, लेट किया था यहाँ पर सेवन और y को हमने लेट किया था थ्री, तो यही हो जाएगा हमारे पास आंसर। बॉय हो गए थ्री है ना, और गर्ल हो गई सेवन, और गर्ल बॉय से चार ज़्यादा भी हैं, तो यही हो गया हमारे पास क्वेश्चन नंबर वन का सोल्यूशन। आप चाहो तो यहाँ पर डायरेक्ट यहाँ पर नीचे लिख दो नंबर ऑफ बॉय, ठीक है, number of boy equals to हो गया हमारे पास थ्री, और यहाँ लिख दिया हमने number of girls equals to हो गया हमारे पास सेवन। बस क्वेश्चन नंबर वन का हमारा हो गया ये सोल्यूशन। फर्स्ट पार्ट हमने कर लिया। अब इसी तरीके से हम लोग सेकंड पार्ट में आते हैं। अब यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन का जो सेकंड क्वेश्चन है ये कह रहा है five pencils and seven pens together cost fifty rupees, whereas seven pencil and five pens together cost forty six. Find the cost of one pencil and that of one pen. यहाँ पर वन पेंसिल और वन पेन की बात क्वेश्चन ने कहा हुआ है कि हमें कॉस्ट बता दो, ठीक है। अब यहाँ पर क्वेश्चन बोल क्या रहा है इसको पहले समझो। कह रहा है पांच पेंसिल और सात पेन की जो टोटल कॉस्ट है वो पचास रुपए है, और सात पेंसिल और पांच पेन की जो टोटल कॉस्ट है वो फोर्टी सिक्स रुपीज है। तो जनाब यहाँ पर पेंसिल की और पेन की कॉस्ट क्या है ये हमें बताना है। तो ना हमें इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले इक्वेशन बतानी पड़ेगी, बनानी पड़ेगी। अब इक्वेशन कैसे बनाएंगे उसे थोड़ा सा देखो। देखो यहाँ पर ना जो भी चीज़ फाइंड करने के लिए क्वेश्चन कहे उसको सबसे पहले लिख लो। जैसे कि क्वेश्चन सेकंड में कह रहा है find the cost of one pencil and one pen. एक पेंसिल और एक पेन की कॉस्ट पूछी गई है, तो वही सबसे पहले यहाँ पर हमें लेट करना है। यहाँ लिखा हमने let the cost, the cost of one pencil, ठीक है, वन पेंसिल, एक पेंसिल की कॉस्ट हमने यहाँ पर एक्स रुपीज लेट कर ली, गॉट इट। अब इसी तरीके से हमने लेट कर लिया कॉस्ट ऑफ वन पेन की कॉस्ट, एक पेन की जो कॉस्ट है उसको हमने यहाँ पर लेट कर लिया वाई रुपीज। इतनी बात क्लियर हो गई। अब क्वेश्चन ने क्या कहा था उसको ध्यान से समझो, बहुत ज़रूरी है। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, क्वेश्चन ने कहा था पांच पेंसिल की कॉस्ट और सात पेन की कॉस्ट इक्वल है फिफ्टी रुपीज़, मतलब इन दोनों की जो कॉस्ट है वो बराबर है फिफ्टी के। इतनी बात समझ में आए? नहीं समझ में आए? देखो कहा है कि पांच पेंसिल की कॉस्ट और सेवन पेन की कॉस्ट का टोटल है फिफ्टी रुपीज़। आप समझ गए? बट यहाँ पर तो पांच पेन हमने लिख रखे हैं, सॉरी पांच पेंसिल लिख रखे हैं और यहाँ पर सात पेन लिखे हैं। हमें तो यहाँ पर कॉस्ट लिखना है, क्योंकि क्वेश्चन ने यही तो कहा है five pencil and seven pens together cost, cost की बात की, तो हमें पांच पेन, अ, पेंसिल और सेवन पेन की हमें कॉस्ट निकालनी होगी सबसे पहले। आप कैसे निकालोगे उसको देखो। हमने कहा कि यहाँ पर एक पेन की जो कॉस्ट है वो एक्स रुपीज़ है, तो फाइव पेन की कॉस्ट क्या हो जाएगी, फाइव एक्स होगी। ये बात समझ में आई? नहीं आई तो ऐसे समझो, हमने कहा ये जो पेन है ना, इस पेन की कॉस्ट है पाँच रुपये है, ठीक है। अब हमें इसी तरीके के हमें छः पेन लेने हैं, छः पेन लेने हैं और एक पेन की कॉस्ट है पाँच रुपये, तो हमें क्या करना पड़ेगा, इन दोनों को मल्टीप्लाई, सिक्स फाइव से थर्टी, ये आ गया। उसी तरीके से हमने यहाँ पर लिख दिया पाँच पेन है और पाँच और एक पेन की जो कॉस्ट है वो एक्स रुपीज़ है, तो फाइव इंटू एक्स हो जाएगा, तो यहाँ पर फाइव एक्स कर दिया। इसी तरीके से सेवन एक्स हो जाएगा। अब इन दोनों की कॉस्ट मिलाकर हो जाएगी फिफ्टी रुपीज़। ये हो गई पहली इक्वेशन, ठीक है। अब इसी तरीके से दूसरी इक्वेशन में आ जाओ। दूसरी इक्वेशन में क्वेश्चन ने कहा है कि भैया जो सेवन पेंसिल हैं और जो हमारे पास फाइव पेन है, इनकी जो टोटल कॉस्ट है वो फोर्टी सिक्स है। सेवन पेंसिल की कॉस्ट है, पेंसिल हमारे पास एक पेंसिल कॉस्ट एक्स थी, तो यहाँ पर सेवन पेंसिल कॉस्ट हो जाएगी सेवन एक्स, और इसी तरह फाइव पेन की कॉस्ट हो जाएगी फाइव वाई हो जाएगी, ठीक है। हमें यहाँ पर वाई करना है क्योंकि ये हमारे पास क्या है, पेन है। गॉट इट। अब इसको हम लोग बोल देंगे ये हमारी दूसरी इक्वेशन है। अब पहली और दूसरी इक्वेशन तो हमने फाइंड कर ली, अब हमें बनानी है इससे टेबल। अब टेबल कैसे बनाओगे उसको देखो, मतलब सीधी सी बात कोऑर्डिनेट हमें फाइंड करना है। तो पहली इक्वेशन हमने यहाँ पे लिखी five x plus seven y और इक्वल्स टू कर दिया हमने यहाँ पर फिफ्टी। अब हमें x या y में से किसी भी एक को उठा के इक्वल के इस साइड ले जाना है। तो हमने ना यहाँ पर फाइव एक्स को यहीं पर रखा, y को उठा के ले गए, तो यहाँ पर 50 माइनस आ जाएगा सेवन एक्स, ये प्लस का इक्वल के इस साइड जाएगा तो माइनस का हो जाएगा। अब 5 हमारे पास मल्टीप्लाई में इक्वल के इस साइड आ जाएगा तो डिवाइड में हो जाएगा, तो यहाँ पर हो गया सेवन वाई बाई यहाँ पर हो गया फाइव। गॉट इट। अब हमें y की जगह में कोई ना कोई वैल्यू पुट करनी है और ऐसी वैल्यू पुट करनी है कि जब हम लोग इसे सॉल्व करें तो हमारा सोल्यूशन डिवाइड में ना आए, फ्रैक्शन में ना आए और या फिर डेसिमल में ना आए। बस इस बात का ध्यान रखें, हमें y की जगह में कोई वैल्यू पुट करनी है। अगर हम लोग यहाँ पर पुट कर दें y की जगह में zero, y equals to zero हमने पुट कर दिया, तो हमें क्या मिलेगा, हमें यहाँ मिलेगा x इक्वल्स टू फिफ्टी और यहाँ कर दिया minus seven into zero by five कर दिया, तो यहाँ पर आ जाएगा हमें फिफ्टी बाई फाइव मिलेगा, इक्वल्स टू मिल जाएगा हमें टेन। अब इसी तरीके से एक और वैल्यू कुछ पुट करके देख लो। यहाँ पर अगर हम लोग y की जगह में फाइव पुट करते हैं, कोई दिक्कत आएगी नहीं आएगी। हमने यहाँ कर दिया x equals to fifty minus seven into five, seven five था थर्टी फाइव और थर्टी फाइव में से फिफ्टी माइनस कर दोगे तो आ जाएगा फिफ्टीन, फिफ्टीन में से फाइव डिवाइड करोगे तो यहाँ पर आ जाएगा थ्री। हमें ये मिल गया। अब हम लोग इसको टेबल में लिख लेते हैं। तो ये रही हमारी टेबल, यहाँ पर x हो गया, यहाँ पर y। अब हमने y की वैल्यू जीरो जब पुट की तो हमें x टेन मिला था, ठीक है। ये देखो जब हमने y की जगह में फाइव पुट किया तो हमें x मिला था यहाँ पर थ्री। ये देखो, अब देखो ये जो क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में हम लोग सिर्फ दो ही कोऑर्डिनेट से अपना फिगर बना सकते हैं, बट हर क्वेश्चन में ऐसा नहीं होगा। हर क्वेश्चन में ऐसा नहीं होगा कि हम सिर्फ दो कोऑर्डिनेट लें और हमारा फिगर बन जाए, तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा। और या फिर आप एक काम कर सकते हो, तीन, हर क्वेश्चन में तीन तीन ले लेना, ज़्यादा ईजी रहेगा, ठीक है। चलो पहली इक्वेशन से तो हमने कर लिया, अब हम दूसरी इक्वेशन की बात करें तो यहाँ पर है seven x plus five y equals to हो गया हमारे पास फोर्टी सिक्स, ये आ गया। अब इसमें भी एक काम करो, x या y को किसी को भी एक को इस साइड ले जाओ, तो हमने ना फाइव वाई को उधर ले लिया, तो यहाँ पर फोर्टी सिक्स माइनस आ गया हमारे पास फाइव वाई और यहाँ पर आ गया सेवन एक्स। अब देखो x के साथ सेवन मल्टीप्लाई में इधर आ जाएगा डिवाइड में, तो forty six minus five y by seven कर दिया।
ये आ गया हमारे पास, ठीक है। अब y की जगह में हमें कोई ना कोई वैल्यू पुट करनी है। अब सोचो क्या पुट कर सकते हैं यहाँ पर। अगर हम यहाँ पर माइनस टू पुट कर दे, काम बनेगा, देखते हैं। यहाँ पर लिखा x equals to forty six minus five into minus two कर दिया, डिवाइड में सेवन, फाइव टू ज़ा टेन, ठीक है, टेन आ जाएगा और प्लस हो जाएगा क्योंकि माइनस माइनस प्लस, और फोर्टी सिक्स टेन मतलब फिफ्टी सिक्स, सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स होता है, ये हो जाएगा एट आ गया, ठीक। अब y की जगह में फाइव अगर हम पुट करते तो भी हमारा काम बनेगा, देख लो यहाँ लिखा फोर्टी सिक्स और यहाँ पर हो गया minus five into five, five five ज़ा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव में से फोर्टी सिक्स को हम लोग माइनस कर देंगे तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन में सेवन जाएगा तो यहाँ पर आ गया हमारे पास थ्री। अब इसको टेबल में बना लो जनाब, तो ये हो गया हमारे पास टेबल और यहाँ लिखा हमने x, ये हो गया y। अब हमने x की, y की जगह में माइनस टू पुट किया तो हमें x एट मिला था, और फिर हमने x की जगह में थ्री पुट किया था तो y हमको फाइव मिला था। ये हो गई हमारी दोनों टेबल। अब देखो हमने दो टेबल तो बना ली, अब इन दो टेबल को हमें रिप्रेजेंट क्या करना है, ग्राफ में करना है। कैसे करना है, देखो हमने यहाँ पर ग्राफ बना लिया है, ठीक है, कुछ इस तरीके से बनाया है। आप ग्राफ पेपर का यूज़ करना ज़्यादा ईजी रहेगा। यहाँ पर x लिखा हुआ है टेन, x टेन कहाँ पर आएगा, इस पॉइंट में आएगा हमारा x, ठीक है, क्योंकि ये x एक्सिस होता है और ये हमारे पास y एक्सिस होता है, ठीक है, क्लियर है। तो यहाँ पर जो x है वो टेन है। देखो याद रखना जो x है ना ये बता रहा है कि ये x एक्सिस है, और जो ये y है ये बता रहा है कि ये y एक्सिस में बनेगा। ये टेन है, यहाँ पर टेन आ गया, y ज़ीरो मतलब ये इस पॉइंट में, क्लियर है। हम्म देखो जब कभी भी ज़ीरो आए या फिर x आए या फिर y आए, वो हमेशा इस पॉइंट में ही बनता है। तो इसको हम लोग बोल सकते हैं टेन कॉमा ज़ीरो। हमेशा x को पहले लिखो फिर y को लिखो। अब यहाँ पर देखो x हमारे पास थ्री है, y फाइव है, x हमारा ये थ्री है, y हमारे पास फाइव आएगा यहाँ पर क्योंकि प्लस की बात की जा रही है, और ये पॉइंट हमारा बनेगा कुछ इस जगह पे, ठीक है, ये हो गया। यहाँ पर लिख दिया हमने x comma y, three comma y, ये हो गया। अब इन दोनों को हम मिला देते हैं, ये दोनों पॉइंट हमने ऐसे मिला दिए। अब जो ये लाइन बनी ना, ये लाइन किस इक्वेशन से बनी है ये भी लिखा करो, ज़्यादा इजी रहेगा। यहाँ पे लिख दिया हमने five x plus seven y equals to fifty, इससे बनी है, ठीक है। चलो आगे आ जाओ, अब इस टेबल में आ जाओ। इसमें क्या दिख रहा है, x की जगह पे एट दिख रहा है, ये पॉइंट है एट, और y की जगह में हमें माइनस टू दिख रहा है, माइनस टू ये है, मतलब ये हमारा मिलेगा कुछ इस पॉइंट में, है ना, यहाँ पर आ गया हमारे पास। ओके, इसको हम मिला देंगे, मतलब इसी इस जगह पे बनेगा। अब x हमारे पास फाइव है, ये हमने कर दिया, y हमारे पास थ्री है, y थ्री हमारे पास इस जगह पे आएगा कहीं, ये पॉइंट बनेगा हमारा इस जगह पे, ये ये बन गया हमारा पॉइंट, ठीक है। अब इसको हम लोग मिला देते हैं, अब हम लोग इसको मिलाएंगे तो ये हमारा कुछ ऐसे जाएगा, ठीक, तो यही पॉइंट हो जाएगा हमारे पास, ये देखो, ठीक है। अब देखो, ओके, ये रहेगा ऐसा। अब देखो ये जो हमारी दोनों लाइन है ये किस पॉइंट में आपस में इंटरसेक्ट कर रहे हैं, इस पॉइंट में कर रहे हैं। तो यहाँ पर जो ये कोऑर्डिनेट है वो क्या है, थ्री और फाइव, ये हमारा एक्स है और ये वाई है, ठीक है। अब जो ये कोऑर्डिनेट आया है ये एक्स और वाई आया है, और हमने यहाँ पर देखो क्या लेट किया था, एक्स और वाई लेट किया था। एक्स हमने कॉस्ट लेट की थी पेंसिल की, वाई हमने कॉस्ट लेट की थी पेन की। तो हमारा आंसर क्या आएगा, यहाँ पर देख लो, यहाँ पर लिख देते हैं, यहाँ पर कॉस्ट ऑफ, कॉस्ट ऑफ यहाँ कर दिया हमने वन पेंसिल, एक पेंसिल की कॉस्ट हमने यहाँ पर लिखी है एक्स, और एक्स है हमारे पास थ्री, हमेशा आगे वाला एक्स होता है पीछे वाला वाई, ये हो गया थ्री। यहाँ लिख दिया हमने कॉस्ट ऑफ वन पेन कर दिया, एक पेन की जो कॉस्ट है वो वाई है, वाई हो जाएगा हमारे पास फाइव हो गया। ये हो गया हमारे पास क्वेश्चन नंबर सेकंड का सोल्यूशन, समझ में आ गया है ना, कितना सिंपल। तो सेकंड हो गया। अब आते हैं हम लोग इसी के सेकंड वाले क्वेश्चन पर। यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर टू है ना, ये क्वेश्चन बहुत ही सिंपल, बहुत ईजी है, एकदम हलवा क्वेश्चन, बट इसका बेसिक आपको समझना होगा। क्वेश्चन कह रहा है on comparing the ratio this, this and this, find out whether the line represent the following pair of linear equation intersect at a point are parallel और कोइंसिडेंट। देखो क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है कि यहाँ पर जो इक्वेशन दी गई ना, इन इक्वेशन को कंपेयर uh, करके बताओ A one upon B two, A one upon A two, B one upon B two, C one upon C two से कंपेयर करो और ये बताओ कि ये हमारी इक्वेशन किस तरीके की है, intersect at a point are parallel और कोइंसिडेंट, क्या इनमें से किस तरीके की ये हमें बतानी है, ठीक है। एक पॉइंट में इंटरसेक्ट करेगी कि पैरेलल होगी या कोइंसिडेंट होगी, ये बताना है। देखो ये कब होता है, पहले तो इसका समझो। ये इक्वेशन दिख रही है। अब देखो क्वेश्चन नंबर जो हमारे पास दूसरा वाला था, इसी का ये वाला, इसको हम लोगों ने सॉल्व किया तो हमें दो इक्वेशन मिली थी। फिर इन दो इक्वेशन को हम लोगों ने ग्राफ में रिप्रेजेंट किया था, और फिर हमने जब ग्राफ में रिप्रेजेंट किया तो हमने देखा कि एक ये लाइन बन रही, दूसरी ये लाइन बन रही। अब ये लाइन का ही खेल है इस क्वेश्चन में। इसमें देखो अगर एक पॉइंट में ये लाइन हमारी मिल रही है, है ना, एक पॉइंट में लाइन मिल रही है तो हम लोग बोलते हैं इसे इंटरसेक्ट एट अ पॉइंट। और यहाँ पर पैरेलल का मतलब हो रहा है कि हमारी लाइन मिल ही नहीं रही, बिल्कुल पैरेलल इस तरीके से कहीं बन रही ग्राफ में, समझ गए। और यहाँ पर कह रहा है कोइंसिडेंट, इसका मतलब हो रहा है कि एक के ऊपर एक लाइन बन रही, जैसे एक ये लाइन है हमारे, हमारी इसी के बाद दूसरी हमारी लाइन बन रही, बस ये चीज़ है। देखो इस क्वेश्चन में हमें ये सॉल्व करके नहीं बताना है कि भैया यहाँ पर, अ, फिगर बना लिया फिर बताया, हमें बिना फिगर के ही बताना है, इससे कंपेयर करके। हमने आपको बेसिक बताया कि किसको क्या बोलते हैं, कब बोलते हैं, ये आपको समझना होगा। अगर आप समझ लोगे ना तो ईजी लगने लगेगा क्वेश्चन। चलो अब ये तो आपको समझ में आ गया कि इंटरसेक्ट कैसे कर रही है, पैरेलल कैसे कर रही है, कोइंसिडेंट कैसे कर रही है। कोइंसिडेंट मतलब हो जाएगा कि एक ऊपर एक ओवरलैप कर रही लाइन। अब इसे कंपेयर करो इससे और कंपेयर करके ही आंसर दे दो। कैसे कंपेयर करोगे उसको थोड़ा सा अब यहाँ पर थोड़ा सा समझो। कंपेयर करने से पहले से हमें देखना पड़ेगा कि कब क्या कहेंगे। देखो जब कुछ इस तरीके से हमारी कंडीशन बनेगी तो उसे हम लोग बोलेंगे इंटरसेक्टिंग पॉइंट, ठीक है, मतलब इंटरसेक्ट करेगा। कैसे करेगा उसको हम अभी बताते हैं। इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, सब कुछ आपके डाउट जो भी है ना सारे क्लियर हो जाएंगे। देखो यहां पर लिखा हमने A one upon A two, इसी से कंपेयर करना था। अब ये बताओ ए वन क्या है, ए वन हो गया हमारा फाइव एक्स के आगे जो भी कोफिशिएंट है वो, और ए टू हो जाएगा एक्स के आगे जो कोफिशिएंट है वो सेवन। इसी तरीके से B one upon B two लिख दो, यहाँ पर हमारे पास हो जाएगा माइनस फोर अपॉन सिक्स, ठीक है, ये हो गया माइनस फोर, ये सिक्स, साइन भी लिखने हैं, और यहाँ लिख दिया हमने C one upon C two कर दिया, ये हो गया हमारे पास एट बाई नाइन आ गया। अब इसको कंपेयर करो, क्या हमारा A one upon A two क्या बराबर है B one upon B two से, और क्या B one upon B two बराबर है C one upon C two से? नहीं है ना। तो इसमें चेक करो कौन सी हमारी कंडीशन बन रही है। हमने देखा कि हमारा जो है ना ये इक्वल नहीं है, इक्वल नहीं है। जब कभी भी इक्वल नहीं होता ना तो हम लोग बोलते हैं इंटरसेक्टिंग पॉइंट। जब कभी भी A one upon A two और B one upon B two, C one upon C two आपस में इक्वल नहीं होते हैं तो हमारी जो ग्राफ में लाइन बनती है ना वो कुछ इस तरीके से बनती है, एक पॉइंट में इंटरसेक्ट करती है। हमें बना के नहीं दिखानी है, बस हमें समझना है। तो हम लोग यहाँ पर लिख देंगे, यहाँ पर हम लोग स्टेटमेंट भी देंगे, so so the given the given given pair of pair of linear linear equation intersect at a at a point, ठीक है। इसका मतलब क्या हो रहा है कि हमारी जो लीनियर इक्वेशन है ना कि ये किसी एक पॉइंट में इंटरसेक्ट करेगी, बस हमें यही करके दिखाना है। समझ में आ गया। तो अब आ जाओ इसी के दूसरे वाले क्वेश्चन पे। जो इसका दूसरा क्वेश्चन है वो क्या है, यहाँ पर दिया गया हमें नाइन एक्स, ठीक है, और है हमारे पास plus three y plus twelve equals to zero, eighteen x plus six y और यहाँ पर है हमें plus twenty four equals to zero. Clear है। अब देखो, अब इसे भी कंपेयर करो A one upon A two से, तो ए वन हमारे पास हो गया नाइन, ए टू हो गया हमारे पास एटीन, और यहाँ पर बी वन हो गया और यहाँ पर बी टू हो गया, बी वन हो गया थ्री और बी टू हो गया सिक्स, यहाँ पर सी वन हो गया और यहाँ पर सी टू हो गया, सी वन हो गया ट्वेल्व, सी टू हो गया हमारे पास ट्वेंटी फोर हो गया। अब इसको चेक करो क्या ये आपस में इक्वल है। देखो अगर इसको हम लोग कैंसिल करें तो ये थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, ठीक है, ये थ्री बाई सिक्स ये भी है, थ्री बाई सिक्स ये भी आ गया। इसको करेंगे फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, तो हमने देखा कि थ्री बाई सिक्स यहाँ भी है, थ्री बाई सिक्स यहाँ भी है, थ्री बाई सिक्स यहाँ भी है। तो इसका मतलब क्या हो रहा है कि जो ए वन है ना और जो हमारे पास ए टू है ये बराबर है B one upon B two के।
और बी वन और जो बी टू है ना ये भी बराबर है C one upon C two के, तीनों आपस में इक्वल हैं। अब जब कभी भी तीनों आपस में इक्वल होते हैं ना, उस केस में हम लोग क्या बोलते हैं, कोइंसिडेंट। मतलब कि हमारी जो लाइन है ना ये इस बार एक के ऊपर एक बनने वाली, ओवरलैप करेगी। क्या करेगी, ओवरलैप करने वाली। क्लियर हो गई इतनी बात, समझ में आ गया? तो बस इस बार भी वही स्टेटमेंट दे दो। तो यहाँ पर लिख देंगे so the given pair of linear equation, यहाँ लिख दिया हमने so the given, given pair of, pair of linear equation intersect, oh sorry sorry, यहाँ पर क्या, इक्वेशन यहाँ पर कर देंगे आर कोइंसिडेंट। क्लियर हो गया, बस ये हो गया हमारे पास इसका सोल्यूशन। कितना इजी हो गया ना। चलो अब हमने ये कर लिया, अब इसी का हम लोग तीसरा कर लेते हैं। तीसरा जो है हमारे पास इसमें ओके दिया गया हमें six x minus three Y. देखो कितना इजी से भी आसान वाले क्वेश्चन है, बिल्कुल हलवा क्वेश्चन है। देखो अगर कहीं भी कुछ भी डाउट अगर आपको आ रहा है ना, कमेंट करके ज़रूर पूछ लिया करो, ठीक है, ताकि नेक्स्ट वीडियो में आपको बता सके उसका सोल्यूशन। अब ये है हमारे पास, अब फिर से इसे कंपेयर करो, यहाँ लिखा A one upon A two, अब A one upon A two किया तो ए वन हमारे पास सिक्स है और ए टू हमारे पास टू हो गया। अब यहाँ पर लिखा हमने B one upon B two, अब बी वन है वो माइनस थ्री है, बी टू हमारे पास माइनस वन है। देखो इसके आगे कुछ नहीं, इसका मतलब क्या होगा, वन होगा, माइनस लगा हुआ है वो भी लिखो। और यहाँ पर हो गया हमारे पास C one upon C two हो गया। अब यहाँ पर आ गया हमारे पास टेन और बाई कर दिया हमने यहाँ पर, ओके यहाँ पर कर दिया हमने क्या है, ओके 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 नाइन है, हाँ ठीक है, ये कर दिया। अब देखो कुछ हो सकता है क्या इसका, हम्म, अगर हम इसको देखें तो ये हमारा सॉल्व हो जाएगा, थ्री बाई टू आ जाएगा, ये इससे कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, थ्री बाई वन आएगा यहाँ पर, थ्री बाई वन आ गया, थ्री बाई वन आ गया, ये दोनों आपस में इक्वल हैं बट ये नहीं है। तो इसका मतलब क्या हो रहा है कि जो ए वन है अपॉन जो ए टू है वो बराबर तो है B one upon B two के, बट जो बी वन है वो, अ, बी वन अपॉन जो बी टू है वो C one upon C two के इक्वल नहीं है। तो हम लोग क्या बोलेंगे, A one upon A two equals to B one upon B two, ये दोनों बराबर है। जो इक्वल नहीं होते ना वो बीच में इक्वल्स टू को हम लोग काट देते हैं इस तरीके से, ठीक है। तो इस केस को हम लोग क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं पैरेलल, ठीक है। इसमें जो हमारी लाइन बनती है ना वो कैसी बनती है, पैरेलल, बिल्कुल सीधी सीधी बनती है, कभी भी आपस में मिलती नहीं है। बस ग्राफ से आप ज़्यादा अच्छे समझ लोगे, इसलिए हम बार बार ग्राफ आपको बता रहे हैं। तो यहाँ पर हम लोग क्या लिखेंगे, so, so the pair of, pair of linear equation, linear equation are parallel, ठीक है, क्लियर हो गया इतनी बात? तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर सेकंड का थर्ड का हमारा सोल्यूशन, समझ गए। अब आते हैं इसी के थर्ड वाले क्वेश्चन। वेल, यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर थ्री दिख रहा है ना, ये क्वेश्चन कहीं ना कहीं क्वेश्चन नंबर टू की तरह ही है। ये कह रहा है on comparing the ratio this find out whether the following pair of linear equation are consistent और इनकंसिस्टेंट। इसका मतलब क्या होता है, कंसिस्टेंट मतलब क्या है, इनकंसिस्टेंट मतलब क्या है। तो देखो इसको हम लोग समझते हैं ग्राफ से। यहाँ पर हमने ग्राफ ले लिया, थोड़ा सा इधर उधर है, समझो इन दोनों लाइनों को ध्यान देना। देखो अगर हमारे ग्राफ में दो लाइन बन रही है और दो लाइन आपस में कहीं पर इंटरसेक्ट करती है, ठीक है, या फिर ये बोलो कहीं भी हमारा सोल्यूशन आता है, तो उसको हम लोग कंसिस्टेंट बोलते हैं, ठीक है। ये देखो हो रहा है, अगर दो लाइन किसी भी एक पॉइंट में इंटरसेक्ट कर रही तो ये भी कंसिस्टेंट है, अगर दोनों लाइन एक ऊपर एक बन रही है तो भी ये हमारा कंसिस्टेंट है। बट अगर हमारी लाइन पैरेलल बन रही, जैसे एक ये बनी और दूसरी ये बनी, पैरेलल बन रही, तो यहाँ तो कोई सोल्यूशन ही नहीं है। अब जब क-, कोई सोल्यूशन नहीं होता है तो उसको हम लोग बोलते हैं इनकंसिस्टेंट। बस हमको यही बताना है, इससे कंपेयर करते जाओ और बताते जाओ, है ना कितना इजी। चलो करते हैं इसका पहला वाला क्वेश्चन। होप सो आपको सब कुछ समझ में आ रहा है, अगर आ रहा है तो भैया कमेंट करके ज़रूर बताया करो। यहाँ पर पहला क्वेश्चन हमने लिख रखा है। अब देखो कंपेयर करना है ना, तो पहले हमने लिखा A one upon A two लिख दिया। अब ए वन हमारे पास थ्री है और ए टू है हमारे पास टू है। यहाँ पर बी वन अपॉन हमने बी टू कर दिया, ये हमारे पास टू है और यहाँ पर है माइनस का थ्री, और यहाँ पर देखो फाइव है, यहाँ पर सेवन इक्वल है। तो ये समझ लो कि अगर हम लोग इक्वल के इस साइड लाएंगे तो ये माइनस का हो जाएगा, तो इसको हम लिख सकते हैं minus five by minus seven, है ना। ये बात तो समझ में आ रही है। ये देखो प्लस का इक्वल के इस साइड ले आओ माइनस का हो जाएगा, ये भी हो जाएगा, तो ये हमारा सी बन जाएगा, ये भी सी बन जाएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास। तो इस केस में देखो क्या आपको कुछ भी इक्वल दिख रहा है। हमने देखा कि क्या हमारा A one upon A two क्या बराबर है B one upon B two के, बिल्कुल भी नहीं है। क्या B one upon B two ये हमारा इक्वल है, ये भी नहीं है। मतलब ये तीनों जो है ना ये आपस में इक्वल है। यहाँ पर सी वन लिखना है हमें, ठीक है, C one upon C two, ये तीनों आपस में इक्वल नहीं है। अब देखो जब इक्वल नहीं होते तो किस तरीके के होते हैं, देखो क्या होते हैं, इंटरसेक्टिंग होते हैं, मतलब कि कहीं ना कहीं मिल रहे होते हैं। अब जब कहीं भी मिल रहे होते हैं ना, उनको हम लोग क्या बोलते हैं, हम लोग कंसिस्टेंट बोलते हैं। या फिर सिंपल सी एक बात याद रखो, जब कभी कंसिस्टेंट और इनकंसिस्टेंट बोले तो आपको बस ये याद रखना कि पैरेलल वाला, अगर पैरेलल आ जाए तो इनकंसिस्टेंट, वरना कंसिस्टेंट, दोनों, बस सिंपल सी बात है, है ना। चलो अब यहाँ पर हम इसे देख लेते हैं। तो ओके, यहाँ पर हमने किया, ओके, यहाँ पर अब स्टेटमेंट दे दो कि हाँ भैया ये हमारा जो, अ, इक्वेशन है ना ये कंसिस्टेंस है। सो यहाँ पर लिख देंगे so, so pair of, pair of linear equation, linear equation are consistent, गॉट इट, ये हो गया पहला तो हमारा सॉल्व हो गया। अब इसी तरह हम लोग दूसरे में आ जाते हैं। अब जो हमारे पास सेकंड है, इसमें हमारे पास क्वेश्चन दिया गया है two x minus three y और यहाँ पर है इक्वल्स टू एट है, और यहाँ पर हमारे पास four x minus six y equals to दिया गया है नाइन, ये है, क्लियर है। अब इसको भी चेक कर लो, यहाँ पर A one upon A two करके ए वन अपॉन यहाँ कर दिया हमने ए टू, ए वन है हमारे पास टू, ए टू है हमारे पास फोर, बी वन अपॉन हमने कर दिया बी टू, बी वन है हमारे पास माइनस थ्री और बी टू है माइनस सिक्स, और यहाँ पर C one upon C two में आ जाओ, ये हो जाएगा माइनस एट और माइनस नाइन हो जाएगा। अ, अगर इसको कैंसिल करेंगे तो वन बाई टू आ जाएगा, इसको करेंगे तो यहाँ पर देखो माइनस माइनस ये भी वन बाई टू आ जाएगा, और इसे करेंगे तो ये जाएगा क्या, नहीं जाएगा, ये तो ये एट बाई नाइन आएगा। तो हमारे पास जो कंडीशन इस बार बन रही है वो A one upon A two कुछ इस तरीके से है, equals to B one upon B two इस तरीके से है, और यहाँ पर C one upon C two है। देखो A one upon A two तो बराबर है B one upon B two के, but B one upon B two नहीं बराबर है C one upon C two के। मतलब क्या है, ये दोनों आपस में इक्वल है बट ये दोनों इसके इक्वल नहीं है इस केस में। जब भी इस तरीके का केस होता है ना, तो हमारा जो ग्राफ में लाइन बनती है वो बनती है पैरेलल, और पैरेलल जब भी बनेगी, देखो अभी दिखाते हैं, पैरेलल जब भी बनती है वो कुछ इस तरीके का है, दिख रहा है, और पैरेलल ही हमारा होता है इनकंसिस्टेंट, यहाँ लिख देते हैं इनकंसिस्टेंट, बस ये हो गया। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर सेकंड का हमारा सोल्यूशन, समझ में आ गया। अब आ जाते हैं इसी तरीके से हम लोग थर्ड में, चलो इसी के तीसरे वाले में देखो बहुत इजी है, बस कंपेयर कर दो और लिख दो हमारा आंसर है या नहीं है बस। अब जो तीसरा है इसमें हमें दिया गया है क्या, थ्री बाई टू एक्स, ठीक है, plus five by three y, okay, equals to seven है, हम्म, हम्म, चलो। और यहाँ पर है हमारे पास nine x minus ten y equals to है हमारे पास फोर्टीन है, ठीक है, चलो ये है। अब इसको करना है, कैसे करोगे, चलो ये पहले A one upon A two करो, तो यहाँ लिखा हमने A one upon A two कर दिया, ठीक है। अब A one upon A two हमारे पास क्या है बताओ, आ, यहाँ पर लिख दिया हमने थ्री बाई टू लिखा, ठीक है, डिवाइड में कर दिया नाइन, ये हो गया। B one upon B two क्या है हमारे पास, ये हो गया फाइव बाई थ्री और ये हो गया हमारे पास माइनस का टेन। और C one upon C two किया, C one upon C two कर दिया, ये हो जाएगा हमारे पास माइनस का सेवन और यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास माइनस का फोर्टीन आ जाएगा, ये आ गया। अब इसको सॉल्व कर लो, कैसे सॉल्व करोगे, देखो इसको हम ऐसे सॉल्व करके लिख सकते हैं, three by two by two into one by nine, three से करोगे तो यहाँ पर आ जाएगा वन बाई थ्री, थ्री थ्री जा थ्री टू जा सिक्स, वन बाई सिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ लिख देंगे one by A one upon A two equals to कर दिया वन बाई सिक्स कर दिया। क्लियर हो गया, ये नाइन है हमारे पास, ठीक है।
अब हमें क्या करना है, अब देखो b one upon b two को ध्यान से देखो, यहाँ पर जो हमारे पास b one upon b two है इसमें आ जाएगा b one upon b two, इसको ऐसे करो तो फाइव बाई थ्री इंटू यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास वन अपॉन टेन, तो ये आ गया हमारे पास one by five two five three two जो सिक्स, तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास सिक्स, वो भी वन अपॉन माइनस का यहाँ पर सिक्स हो जाएगा। और यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास, इसको भी सॉल्व कर देंगे तो यहाँ पर आ जाएगा C one upon C two, seven two one by two आ जाएगा, ठीक है। तो one by six minus one by six one by two, तो इस केस में क्या हो रहा है, तीनों आपस में इक्वल नहीं है, तो A one upon A two जो है ये बराबर नहीं है B one upon B two के, ठीक है। और यहाँ पर C one upon C two भी इक्वल नहीं है। अब देखो ये तीनों हमारे इक्वल है ही नहीं, तो ये क्या कहोगे भाई बताओ, इक्वल नहीं होते उस केस में हम लोग क्या बोलते हैं, ये जो हमारी लाइन बनेगी इंटरसेक्ट बनेगी, मतलब कहीं ना कहीं आपस में मिलेगी। अब कहीं मिल रही तो इसका मतलब ये हो रहा हमारा कंसिस्टेंट हो रहा, इतनी बात क्लियर है। तो यहाँ पर लिख दो कंसिस्टेंट, ठीक है। तो यहाँ पर ऐसे लिखना है, so pair of linear equation are consistent, इतना लिख देना, हम बस इतना ही लिख रहे हैं, आर कंसिस्टेंट, आप लिखना pair of linear equation are consistent, clear. तीसरा हो गया। अब इसी में चौथे में आ जाओ। अब जो चौथा है इसका, इसमें दिया गया हमें five x okay minus three y okay eleven eleven है इक्वल्स टू इलेवन, ठीक है, minus ten x plus six y equals to minus twenty two है। अब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर ना हमारे पास A one upon A two आ जाएगा फाइव बाई माइनस का टेन, यहाँ पर B one upon B two आ जाएगा, हमें मिल जाएगा माइनस थ्री बाई सिक्स, यहाँ पर C one upon C two आ जाएगा हमारे पास इलेवन बाई ट्वेंटी टू, वो भी माइनस का ट्वेंटी टू। अब इसको सॉल्व करो तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास वन बाई टू माइनस का वो भी, यहाँ पर आ जाएगा माइनस का वन बाई टू, यहाँ पर भी आ जाएगा हमारे पास माइनस का वन बाई टू, वो भी माइनस का, ये आ गया वन बाई टू आ गया, यहाँ पर भी वन बाई टू आ गया, यहाँ पर भी वन बाई टू हमें मिल गया। तो अब बताओ क्या हमारा A one upon A two और B one upon B two आपस में इक्वल है? हाँ बिल्कुल है। तो हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं कि जो हमारे पास A one upon A two है वो बराबर है B one upon B two के, और बी वन और ये दोनों भी इक्वल हैं C one upon C two के, ठीक है। तो हम लोग बोलेंगे लीनियर इक्वेशन, यहाँ लिख दिया हमने pair of, pair of linear equation, linear equation are consistent, ठीक है।
क्लियर हो गया। तो क्वेश्चन नंबर फोर भी हमने इसका कर लिया। अब आते हैं हम लोग इसी के क्वेश्चन नंबर फाइव में। तो जो फिफ्थ वाला क्वेश्चन है उसको देखो, बहुत सिंपल है, वो भी इसी तरीके से होना है। ओके, यहाँ पर जो फिफ्थ क्वेश्चन दिया गया ये फोर बाई थ्री है, four by three x plus two y equals to है यहाँ पर एट है, और यहाँ पर है हमारे पास two x plus three y equals to कर दिया हमने यहाँ पर ट्वेल्व, ये हमको दे दिया गया। अब इसको देखो कैसे सॉल्व होना है ये। यहाँ पर ना फिर से A one upon A two कर देते हैं, पहले तो A one upon A two किया तो यहाँ पर आ गया four by three by two, और ये B one upon B two कर दो, ये हो जाएगा टू बाई थ्री, और C one upon C two कर दो तो ये आ जाएगा एट माइनस का बाई ट्वेल्व माइनस का। अब इसे हम लोग लिखेंगे तो four by three into one by two करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास टू, टू बाई थ्री आ जाएगा, है ना, ये आ जाएगा टू बाई, एक सेकेंड, टू बाई थ्री आ जाएगा, हाँ ठीक है, टू बाई थ्री। इसको सॉल्व करो, फोर टू ज़ा एट और फोर थ्री ज़ा, ये भी four by three, four by two by three, two by three और टू बाई थ्री, मतलब तीनों हमारे आपस में इक्वल हैं। ए वन बराबर है ए टू के और ये बी वन बराबर है, A one upon A two बराबर है B one upon B two के, और ये दोनों इक्वल हैं C one upon C two के। क्लियर है? तो बस इस केस में क्या होगा, ये दोनों भी हमारे कंसिस्टेंट हैं तो लिख देंगे pair of, pair of linear, linear equation are consistent, ठीक है, क्लियर हो गया। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर थर्ड का हमारा सोल्यूशन। बहुत सिंपल देखो क्वेश्चन है सारे के सारे। अब आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर में। Question four, which of the following pairs of linear equation are consistent and inconsistent, if consistent obtain the solution graphically. देखो क्वेश्चन फोर कह रहा है कि यहाँ पर देखो लीनियर इक्वेशन जो आपको दिख रही है ना, इस लीनियर इक्वेशन से पहले ये चेक करो कि ये हमारी कंसिस्टेंट है या इनकंसिस्टेंट है। अगर कंसिस्टेंट है तो भैया इसे ग्राफ में रिप्रेजेंट करके दिखाओ, अगर नहीं है तो मत करो, समझ गए ना। क्या करना है हमें, पहले चेक करना है कंसिस्टेंट है या नहीं है। अगर कंसिस्टेंट है तो ग्राफ में करेंगे, नहीं होगी तो नहीं करेंगे। तो चलो शुरू करते हैं क्वेश्चन वन से। तो यहाँ पर हमारे पास दो इक्वेशन है, इसको पहली मान लेते हैं और इसको दूसरी मान लेते हैं। तो सबसे पहले हम लोग इसको चेक करते हैं। तो चेक करने के लिए यहाँ पर करेंगे A one upon A two. अब A one upon A two की जगह पे हो जाएगा एक्स के आगे कुछ नहीं, इसका मतलब वन है तो यहाँ पर वन आ गया। एक्स के आगे दो टू है तो यहाँ टू लिखो। यहाँ पर B one upon B two, यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास वन अपॉन टू, और यहाँ पर आ जाएगा C one upon C two, यहाँ पर होगा हमारे पास माइनस फाइव अपॉन टेन, ठीक है, माइनस का टेन, कैंसिल करोगे फाइव टू जा, तो ये आ गया वन बाई टू। हमने यहाँ पर चेक किया कि A one upon A two, B one upon B two, C one upon C two तीनों हमारे आपस में इक्वल है। अब जब कभी भी इक्वल होते हैं ना तब क्या होता है भैया, कंसिस्टेंट होता है, ठीक है। तो कंसिस्टेंट है तो यहाँ पर हमें क्या करना पड़ेगा, ग्राफ में रिप्रेजेंट करना पड़ेगा। देखो कैसे करेंगे, यहाँ पर लिख देते थे ए वन अपॉन ये हो जाएगा हमारा बी वन हो जाएगा, B one upon B two, यहाँ पर आ गया C one upon C two. अब ये हमारा कंसिस्टेंट है तो लिख देते हैं so pair of pair of linear equation linear equation are consistent, ठीक है, गॉट इट, इतनी बात क्लियर है। अब देखो कंसिस्टेंट है तो हमें रिप्रेजेंट करना है, तो रिप्रेजेंट करने के लिए हमें लेना पड़ेगा पहली वाली इक्वेशन। यहाँ लिखा हमने x प्लस वाई। देखो जैसे कि हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर वन के दोनों वाले पार्ट में किया था ना सॉल्व, वैसे इसे भी करना है। पहली इक्वेशन ले ली, अब पहले इक्वेशन लेने के बाद हमने यहाँ पे लिखा x equals to five minus y, ये प्लस का इधर भेज दिया y हो गया, ठीक है, माइनस का हो गया। अब यहाँ पर y की जगह में कोई ना कोई वैल्यू पुट करो, तो यहाँ लिखा हमने पुटिंग y इक्वल्स टू हमने कर दिया यहाँ पर वन। अब यहाँ पर x equals to five minus one हो जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास फोर। अब हमने वन पुट किया, अब कुछ और पुट कर लो, आपको अगर टू करना है टू कर लो, थ्री करना है थ्री कर लो, कुछ भी कर लो, है ना। तो यहाँ पर x की y की जगह पे y की जगह में हमने कर दिया थ्री, तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास x equals to five minus three equals to two हो गया। अब यहाँ पर आ गया y इक्वल्स टू हमने कर दिया टू, तो हमें यहाँ पर x मिल जाएगा थ्री मिल जाएगा। देखो हमने तीन बनाए, आप कम से कम कोशिश करना तीन बनाना, क्योंकि किसी किसी क्वेश्चन में दो से ही हमारा काम हो जाएगा, बट बहुत से ऐसे क्वेश्चन होंगे जिनमें हमें तीन की ज़रूरत ही पड़ेगी। तो हमेशा याद रखो कि आपको तीन बनाने हैं, दो नहीं करने हैं, ठीक है। यहाँ पर x कर दिया, यहाँ पर y कर दिया। अब हमने y की वैल्यू जब वन पुट की थी तो हमें x फोर मिला, फिर हमने y की वैल्यू थ्री पुट किया तो हमें x टू मिल गया, जब हमने y की वैल्यू थ्री पुट किया तो हमें x मिल गया है, टू पुट किया था ना हमने y की वैल्यू, हाँ टू पुट किया तो x हमको थ्री मिल गया। ये तो पहली वाली इक्वेशन से हो गया, ठीक है। अब हम लोग दूसरी वाली इक्वेशन पे आ जाते हैं। दूसरी इक्वेशन के लिए हम लोग दूसरी इक्वेशन यहाँ पर लिख देते हैं। यहाँ पर जो इसी की जो दूसरी इक्वेशन है वो हमारे पास two x plus two y equals to हमने लिख दिया यहाँ पर टेन। क्लियर है, ये हो गई दूसरी इक्वेशन। अब इसमें भी हमें क्या करना है, x को इधर भेज दो या फिर y को इधर भेज दो, एक काम कर दो, कुछ भी आपकी मर्जी। तो हमने यहाँ पर ना क्या लिखा, x इक्वल्स टू देखो टेन है, टेन लिखा, ये देखो हमारे पास किस में है, प्लस का है, यहाँ पर आ जाएगा माइनस का हो जाएगा। अब देखो टू मल्टीप्लाई में इधर हो जाएगा डिवाइड में, ये हो गया हमारे पास, ठीक है। अब हमें y की वैल्यू कुछ ना कुछ यहाँ पर पुट करनी है, तो मान लो हमने y की वैल्यू यहाँ पर वन पुट कर दिया, तो क्या आएगा, x इक्वल्स टू हो गया हमारे पास ten minus two into y, यहाँ पर आ गया हमारे पास two equals to ten minus two by two, यहाँ पर आ गया एट, एट में से टू इसको करो तो यहाँ पर आ गया फोर। अब y की जगह में कुछ और पुट कर दो, अगर हम लोग यहाँ पर y की जगह में टू पुट कर देते हैं तो यहाँ पर आ जाएगा x equals to ten minus two into कर दिया हमने यहाँ पर टू और डिवाइड में आ गया हमारे पास टू, तो यहाँ पर आ गया ten minus four by two, यहाँ पर आ गया सिक्स बाई टू और यहाँ आ गया थ्री।
अब यहाँ पर y की जगह में हम लोग कुछ और पुट कर देते हैं। यहाँ पर हमने टू पुट किया, अब थ्री कर देते हैं। तो अगर थ्री पुट करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा ten minus two into three by two, six आ जाएगा और सिक्स माइनस कर दो तो फोर बाई टू, यहाँ पर आ गया हमारे पास टू, एक्स की वैल्यू आ गई टू। अब इसे हमें क्या करना है, इसको टेबल में लिख देते हैं। अब इसकी हम लोग अगर टेबल बनाएंगे तो वो कुछ इस तरीके से बन जाएगी। यहाँ पर एक्स और वाई की वैल्यू को पुट कर दो तो यहाँ पर एक्स आ गया, यहाँ पर आ गया वाई। अब एक्स की वैल्यू हमने आ, क्या निकाली थी, फोर। कब निकाली थी, जब हमने वाई वन पुट किया था। फिर जब हमने वाई टू पुट किया था तो हमें एक्स की वैल्यू मिल गई थी थ्री। और फिर हमने जब एक्स की जगह पे टू निकाला था तब वाई की जगह में थ्री पुट किया था। ये हो गई हमारे पास टेबल। अब देखो दो टेबल हमने बना लिया, एक ये हो गई, दूसरी इसी के पीछे ये। अब इन दोनों टेबल को हमें रिप्रेजेंट करना पड़ेगा किसमें, ग्राफ में। तो ये हमने बना रखा है ग्राफ। आप ग्राफ बनाना ग्राफ पेपर में, ठीक है। तो चलो पहले जो हमारे पास कोऑर्डिनेट आए वो फोर और वन है। एक्स हमारे पास फोर है, ये है, और वाई हमारे पास वन ये है। यहाँ पर आएंगे ये दोनों इस पॉइंट में मिल जाएंगे, तो इसको बोल दो फोर कॉमा यहाँ पर वन कर दिया। अब इसी तरीके दूसरे हमारे पास टू और थ्री है। एक्स हमारे पास टू है और वाई हमारे पास थ्री है। ओके, वाई हमारा ये थ्री है, तो ये कुछ इस पॉइंट में मिल जाएगा। तीस, तीसरा कोऑर्डिनेट हमारे पास है एक्स और टू। एक्स हमारे पास थ्री है ये है, और वाई हमारे पास है टू ये है, ठीक है, ये है कुछ हमारे पास। ओके, वाई हमारे पास टू, ये पॉइंट हो गया, ये इस पॉइंट में, ठीक है, ये पॉइंट। अब ये जो तीनों पॉइंट है ना, इन तीनों पॉइंटों को हम मिला देते हैं। और कहाँ गया स्केल, ओके गिर गया ये, ये रहा हमारा स्केल। ओके, अब हमने इसको मिलाया तो ये हो गई हमारे पास लाइन। अब इसके कोऑर्डिनेट लिख देते हैं भैया, एक सेकंड कुछ गड़बड़ किया है, नहीं नहीं ये इसमें नहीं, ये वाला पॉइंट था हमारा। ओके, इसको ऐसे मिलाएंगे, ये है, ठीक है, ये वाली लाइन गलत है, ये नहीं है, ये वाली नीली वाली। ओके चलो, ये हो गया फोर वन हो गया, यहाँ पर हो गया हमारे पास थ्री टू हो गया, और इसको बोलेंगे हम लोग थ्री टू और थ्री बोलेंगे। ये हो गया हमारे पास, इतनी बात क्लियर हो गई। अब देखो इसमें आ जाओ, इसमें भी देखो हमारे पास फोर वन है ये वाला पॉइंट, ये भी हमारे पास थ्री टू है ये वाला पॉइंट, और यहाँ पर टू थ्री है ये वाला पॉइंट, मतलब सेम है। मतलब इसमें क्या हो रहा है कि हमारी जो लाइन बन रही है ना वो आपस में ओवरलैप कर रही, क्योंकि तीनों हमारे पास दोनों जो हमारी टेबल है वो एक जैसी, तो इसके ऊपर ही ये आप ऐसे बना दो, बस हो गया हमारा काम। तो ये हो गया इसके फर्स्ट का हमारा सोल्यूशन, ठीक है। अब आ जाते हैं इसी के सेकंड वाले में। अब ये इसी का दूसरा वाला क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसको भी हम लोग पहले देखेंगे क्या ये कंसिस्टेंट है या नहीं है। तो उसके लिए हमने A one upon A two को लिखा हुआ है वन और थ्री, ए वन वन है और ए टू हमारे पास थ्री है। वैसे B one upon B two को देखो तो यहाँ पर आ जाएगा माइनस वन और यहाँ पर आ जाएगा माइनस का थ्री। और इसी तरीके से हम लोग आ जाते हैं C one upon C two में, तो यहाँ पर आ जाएगा एट बाई सिक्सटीन और इसको सॉल्व करोगे तो यहाँ पर आ जाएगा वन बाई एट टू जस्ट सिक्सटीन हो जाएगा, यहाँ पर टू हो जाएगा। तो देखो इसको भी देखो, तो यहाँ पर हमारे पास ये किस तरीके की कंडीशन आ रही है, यहाँ पर आ रही A one upon A two equals to B one upon B two but not equals to but not equals to C one upon C two. ये कंडीशन होती है हमारी पैरेलल वाली, और पैरेलल हमारा कंसिस्टेंट नहीं होता। तो यहाँ पर हम लोग सिंपल से लिख देंगे so pair of pair of linear equation linear equation are inconsistent. Clear हो गया, ये हो गया इसका सेकंड का सोल्यूशन। अब आ जाते हैं इसी के थर्ड वाले में। अब जो इसका तीसरा है ना, इसमें देखो क्या होने वाला है, ये भी बिल्कुल वैसा ही है। देखो ये हमारा कंसिस्टेंट वाला है तीसरा, इसमें लिखा हुआ है टू एक्स और यहाँ पर हमारे plus y minus six equals to zero है। ओके, यहाँ पर हमारे पास फोर एक्स है माइनस टू वाई है माइनस हमारे पास फोर है इक्वल्स टू ये हो गया हमारे पास जीरो हो गया। ठीक है, अब इसको पहले तो कंपेयर कर लो, पहले तो रेशियो में, तो ये A one upon A two किया, ये आ गया हमारे पास टू बाई फोर, और यहाँ पर बी वन अपॉन हमने बी टू किया, ये हो गया हमारे पास वन बाई माइनस टू। यहाँ पर सी वन अपॉन हमने सी टू किया, ये हो गया माइनस सिक्स बाई माइनस का फोर। तो यहाँ पर ना हमारे पास क्या है, वन अपॉन टू है, एक सेकंड चेक कर लेते हैं तीसरे में, ठीक है सब कुछ। देखो इसको सॉल्व करोगे तो वन बाई टू आ गया, ये तो हमारे पास वन अपॉन माइनस टू है, इसको सॉल्व करेंगे तो ये भी आ जाएगा हमारे पास वन बाई टू आ जाएगा। तो हमने यहाँ पर क्या देखा कि हमारा जो ए वन है वो बराबर नहीं है, A one upon A two बराबर नहीं B one upon B two के, क्लियर है, नहीं है। तो हमने यहाँ पर लिख दिया कि A one by A two not equals to B one by B two, ये नॉट इक्वल्स टू हो जाएगा C one upon C two, मतलब ये तीनों आपस में इक्वल नहीं है। तो इस केस में क्या हो रहा है कि हमारे पास यहाँ पर सोल्यूशन आ जाएगा क्योंकि ये हमारा कंसिस्टेंस है। तो यहाँ पर लिख देंगे pair of pair of linear equation linear equation are consistent, got it. चलो अब देखो हमारे पास ये कंसिस्टेंट है, तो अब हमें इसके आगे भी सॉल्व करना है क्योंकि यहाँ पर इसका सोल्यूशन होगा। तो कैसे सॉल्व करोगे, इसके लिए सबसे पहले हम लोग लेंगे पहली वाली इक्वेशन। तो यहाँ पर है हमारे पास टू एक्स, यहाँ पर है प्लस वाई, एक माइनस सिक्स इक्वल्स टू है ज़ीरो। यहाँ पर y को यहीं पर रखा, इक्वल्स टू कर दिया सिक्स, ये माइनस का इक्वल की साइड गया प्लस हो गया, और यहाँ पर आ गया हमारे पास टू एक्स। अब x की जगह में कोई ना कोई वैल्यू पुट कर देते हैं, तो हमने यहाँ पर x की जगह में पहले ज़ीरो पुट कर दिया, ज़ीरो पुट किया तो यहाँ पर देखो y हमें क्या मिलेगा, six minus two into zero, तो यहाँ पर मिल गया हमें y सिक्स मिल गया। ठीक है, अब x की जगह में अगर हम वन पुट कर देते हैं, वन किया तो हमें y मिल जाएगा six minus two into one, ये हो गया six minus two equals to four. अब यहाँ पर x की जगह में हम पुट कर देते हैं क्या, टू पुट कर देते हैं। तो अगर हम टू पुट करेंगे तो ये होगा six minus two into two four, और इसे सॉल्व करोगे तो यहाँ पर आ जाएगा हमें टू मिल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर टेबल बना देते हैं, तो यहाँ पर आ गया हमारे पास एक्स और वाई, ये एक्स हो गया, ये वाई हो गया। अब एक्स की जगह में हम ज़ीरो पुट करेंगे तो वाई हमें सिक्स मिलेगा, और एक्स की जगह में हमने वन पुट किया तो वाई हमें फोर मिला, फिर हमने एक्स की जगह में टू पुट किया तो वाई हमको टू मिल गया, ये हमको मिल गया, क्लियर हो गया। ये तो टेबल हमारी बन गई पहली वाली इक्वेशन से। अब हम लोग बना लेते हैं दूसरी वाली इक्वेशन में टेबल। देखो बैकग्राउंड में थोड़ा सी नॉइस आ रही होगी, आप थोड़ा सा उसको इग्नोर कर देना। यहाँ पर आ रहा है हमारे पास दूसरी इक्वेशन जो कि है four x minus two y, और यहाँ पर है minus four equals to zero है। अब यहाँ पर फोर एक्स हमने यहाँ लिखा और ये हो गया हमारे पास टू वाई प्लस का, क्योंकि इक्वल की साइड भेज रहे हैं, और माइनस का यहाँ पर फोर, और यहाँ पर x इक्वल्स टू हो गया हमारे पास two y minus four by four हो गया, ये हो गया। अब हमें क्या करना है, y की जगह में कोई ना कोई यहाँ पर वैल्यू को पुट करना है। तो हम लोग y की जगह में पुट करने जा रहे हैं पहले ज़ीरो, तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास x equals to two into zero minus four by four, तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास माइनस का वन, है ना, माइनस ही है हमारे पास, एक सेकंड एक सेकंड गड़बड़ किया। देखो ये हमारे पास माइनस का था, इक्वल की साइड आ जाएगा तो ये प्लस का हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर सिर्फ बचेगा हमारे पास वन। अब y इक्वल टू हमने ज़ीरो कर दिया है, तो अब हम लोग y की जगह में टू पुट करेंगे। अब कुछ भी पुट करना है, देखो ऐसा हमें नंबर पुट करना है ताकि हमारा सोल्यूशन फ्रैक्शन में ना आए, बस हमें ये याद रख के नंबर यहाँ पर पुट करना है। तो यहाँ पर टू इंटू टू प्लस हमने फोर किया बाई फोर किया, फोर फोर एट और एट चला जाएगा हमारे फोर से, तो यहाँ पर आ जाएगा टू। अब y की जगह पे हम लोग पुट कर देते हैं फोर कर देते हैं, तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास x equals to two into यहाँ कर दिया हमने y की जगह पे फोर कर दिया, एक सेकेंड, y की जगह पे हमने फोर किया, ठीक है, और यहाँ पर प्लस फोर हो जाएगा, एट ट्वेल्व हो जाएगा, ट्वेल्व चला जाएगा इससे तो ये थ्री आ जाएगा, ठीक है। चलो अब यहाँ पर बना देते हैं इसकी टेबल, ये टेबल बन गई हमारे पास, यहाँ पर x, यहाँ पर y। अब देखो हमने y की जगह में ज़ीरो पुट किया, x वन आया, फिर हमने y की जगह में टू पुट किया तो x हमें टू मिल गया, फिर y की जगह में हमने फोर पुट किया तो x हमको मिल गया यहाँ पर थ्री। ये हो गई हमारे पास इसकी टेबल। और अब हमने जब टेबल इसकी बना ही ली है तो अब हम लोग आ जाते हैं अपने ग्राफ में, ठीक है। तो ग्राफ में आ जाओ, ये रहा हमारा ग्राफ। अब इस ग्राफ में हमें पुट करनी है इसके कोऑर्डिनेट्स। देखो x हमारे पास ज़ीरो है, ज़ीरो आएगा इस पॉइंट में, y हमारे पास सिक्स है तो सिक्स आ जाएगा हमारे पास इस पॉइंट में, तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास ज़ीरो कॉमा सिक्स, ठीक है। अब यहाँ पर x हमारे पास वन है, x ये हो गया हमारे पास वन, y हो गया हमारे पास फोर, तो ये मिलेगा कुछ इस पॉइंट में, तो इस पॉइंट को हम लोग बोल देंगे वन कॉमा फोर। अब हमारे पास x भी टू है, y भी टू है, तो ये दोनों हमारे मिल जाएंगे कुछ इस पॉइंट में। यहाँ पर हो गया टू कॉमा यहाँ पर टू हो गया, ये तो हो गया हमारे ये वाले टेबल से। अब इसमें आ जाओ, इसमें भी देखो क्या है, वन और ज़ीरो है, वन हमारे पास x है ये है, और ज़ीरो हमारे पास ये है।
ये पॉइंट है, तो यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा ये है और ये है, यहाँ पर आ जाएगा वन कॉमा ज़ीरो ये किया। पहले हम ये लाइन बना देते हैं, ये लाइन हमने खींच दिया, ये ऐसे, ठीक है। ये पॉइंट हमारा ऐसे, जब आप ग्राफ में बनाओगे ना तो बिल्कुल एक्यूरेट बनेगा। ये हो गया हमारे पास। अब आ जाओ, यहाँ पर हमारे पास दूसरा क्या है, दूसरी पॉइंट है हमारे पास टू और टू, मतलब ये वाला पॉइंट है, हाँ हाँ ये ये ठीक है। और फिर है थ्री और फोर, थ्री हमारे पास एक्स ये है और फोर हमारे पास वाई है, ये है वाई, तो मतलब ये जाएगा और मिलेगा कुछ इस पॉइंट में कहीं, यहाँ, यहाँ हो गया थ्री कॉमा हमारे पास फोर हो गया। अब इसको भी मिला देते हैं, ये हो गया, और यही हो जाएगा हमारे पास इसका सोल्यूशन। अब देखो ये दोनों किस पॉइंट में इंटरसेक्ट कर रहे हैं, इस पॉइंट में इंटरसेक्ट कर रहे हैं। अब ये पॉइंट हमारा क्या है, टू और टू है, ठीक। कोऑर्डिनेट इसके क्या हो गए हमारे पास, टू और टू हो गए, और यही हो जाएगा हमारे पास इसका सोल्यूशन। समझ गए। अब चलो अब आते हैं इसी के लास्ट क्वेश्चन में, जो कि है फोर्थ वाला। अब फोर्थ क्वेश्चन में हमें क्या करना है उसको देख लो। पहले तो हमें चेक करना है क्या ये कंसिस्टेंस है या नहीं है। तो इसके लिए पहले हमने क्वेश्चन लिखा फोर, और यहाँ पर आ गया हमारे पास टू एक्स हो गया माइनस टू वाई हो गया माइनस टू हो गया इक्वल्स टू ज़ीरो, और यहाँ पर आ गया हमारे पास four x minus four y, और यहाँ पर माइनस फाइव इक्वल्स टू हो गया हमारे पास ज़ीरो हो गया। ये है। अब देखो कंसिस्टेंट है या नहीं, इसके लिए हम लिखेंगे A one upon A two, और यहाँ पर आ गया हमारे पास टू बाई फोर, ये हो गया हमारे पास B one upon B two, और ये हो गया हमारे पास माइनस टू बाई माइनस का फोर, और यहाँ हो गया हमारे पास C one upon C two, ये हो गया माइनस टू बाई माइनस का फाइव। देखो ये इसके इक्वल है, बिल्कुल भी नहीं है, हाँ चलो इसके इक्वल है, बट ये इसके इक्वल नहीं है। टू बाई फोर हो गया, ये भी हमारे पास टू बाई फोर हो गया। ये मतलब क्या हो रहा है कि जो A one upon A two है ये बराबर तो है B one upon B two के, बट ये इक्वल नहीं है दोनों C one upon C two के। अब जब इस तरीके के केस होता है तो हमारा सोल्यूशन क्या होता है, पैरेलल आता है, और पैरेलल होता है तब हम लोग क्या बोलते हैं कि ये इनकंसिस्टेंट है। यहाँ पे लिखेंगे सो लीनियर, लीनियर इक्वेशन, यहाँ लिख दिया pair of, pair of linear equation is inconsistent. बस यही हमें करना था। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर फोर का हमारा सोल्यूशन। समझ में आ गया क्वेश्चन नंबर फोर, देखो कितना सिंपल था। अब आ जाते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव में। Question five, half the perimeter of a rectangular garden whose length is four metre more than its width is thirty six metre, find the dimension of the garden. Question कह रहा है कि एक गार्डन है जो रेक्टेंगुलर शेप का है और उसकी लेंथ फोर मीटर है 4 मीटर ज़्यादा है उसके विड्थ से। क्या कह रहा है कि 4 मीटर ज़्यादा है उसके विड्थ से, और अगर उसके पेरीमीटर को हाफ कर दिया जाए तो वो हमें मिलेगा यहाँ पर 36 मीटर, ठीक है। और क्वेश्चन कह रहा है कि जो हमारे पास गार्डन है ना, उस गार्डन का डायमेंशन फाइंड करो, मतलब कि लेंथ और ब्रेथ फाइंड करो। अब हमें पता है कि क्वेश्चन जो भी चीज़ फाइंड करने के लिए कहता है उसे हमें सबसे पहले लेट करना पड़ता है। तो यहाँ पर हम लोग लेट करेंगे लेंथ और विड्थ, ठीक है। तो यहाँ पर हमने कर दिया let, let the length, length of garden, ठीक है। हमने गार्डन की लेंथ लेट कर ली है यहाँ पर x मीटर, और इसी तरह हमने लेट क्या किया है, विड्थ किया है, ये हमने लेट कर लिया है भैया y मीटर, ठीक है। ये गार्डन है जो कि रेक्टेंगुलर शेप का है, लेंथ और ब्रेथ हमने यहाँ पर लेट कर लिया। अब हमसे क्वेश्चन ने कहा हुआ है कि पेरीमीटर की बात की है। अच्छा, अगर हम लोग पेरीमीटर का फॉर्मूला लिख दें, पेरीमीटर ऑफ हम यहाँ करते हैं गार्डन, अगर हम लोग पेरीमीटर ऑफ गार्डन कर देते हैं तो इसका फॉर्मूला क्या होता है भैया, टू एक्स प्लस वाई हो जाएगा, एक्स प्लस वाई यही होता है, कर दिया। अब आ जाओ क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, तो लिखा हमने अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। क्वेश्चन ने क्या कहा है कि हमारे पास जो लेंथ है ना वो ब्रेथ के 4 मीटर ज़्यादा है, ब्रेथ से 4 मीटर ज़्यादा है। अगर हमें लेंथ निकालनी है तो हम लोग क्या लिखेंगे, लेंथ हमने यहाँ पर एक्स की थी तो लेंथ हमारी के विड्थ से 4 मीटर ज़्यादा है। विड्थ हमने क्या लेट किया, वाई, और यहाँ पर 4 मीटर हो जाएगा, या फिर सिर्फ 4 ही लिख दो, मीटर अभी मत लिखो। इतनी बात क्लियर है। तो ये हमें क्या मिल गई, लेंथ मिल गई। लेंथ कितनी है, ये विड्थ से 4 मीटर ज़्यादा है, ठीक है। अब इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं x minus y equals to four, ये देखो प्लस का था, इक्वल के इस साइड आ गया, माइनस का हो गया। अब इसको बोल देंगे ये हमारे पास पहली इक्वेशन है, हमने निकाल लिया पहली इक्वेशन। अब इसी तरीके से दूसरी इक्वेशन निकालेंगे कैसे, क्वेश्चन ने क्या कहा था कि अगर इसके पेरीमीटर को हाफ कर दें, अच्छा इसका पेरीमीटर हमने अभी बताया क्या है, ये है, तो यहाँ लिखा हमने 2 और यहाँ पर हो गया x प्लस वाई, यही तो पेरीमीटर है। अब इसके पेरीमीटर को अगर हाफ कर दे तो हमको मिल जाएगा 36, ये क्वेश्चन ने हमें बता रखा था। हाफ कर दिया, हाफ का मतलब हो रहा है 2 से डिवाइड कर दिया, ऐसे कैंसिल करेंगे तो हमें यहाँ पर मिल गया, यहाँ लिख दिया हमने x plus y equals to thirty six मिल गया। अब ये जो मिला है ना, ये हो गई हमारी दूसरी इक्वेशन। क्या हो गई, दूसरी इक्वेशन। अब ये पहली इक्वेशन, अब ये दूसरी इक्वेशन, अब पहली और दूसरी इक्वेशन से हम लोग निकाल लेते हैं लेंथ और विड्थ, ठीक है। चलो अब कैसे लेंथ और विड्थ निकालोगे, देखो यहाँ पर हमने लिखा पहली इक्वेशन जो कि हमारे पास x minus y equals to हो गया हमारे पास 4, यहाँ पर है x plus y equals to हमने कर दिया 36। सॉल्व करो, यहाँ पर हमारा Y cancel, two x forty, यहाँ पर आ गया हमारे पास ट्वेंटी, ठीक है। तो x तो हमको यहाँ पर ट्वेंटी मिल गया। अब हमें y चाहिए, तो y के लिए क्या करोगे, किसी भी एक इक्वेशन में पुट कर दो y की वैल्यू, x की वैल्यू। तो x इक्वल्स टू हमने लिखा यहाँ ट्वेंटी। अब हमने ले लिया जैसे कि पहली इक्वेशन ले ली, तो पहली इक्वेशन हमारे पास x minus y equals to four है, x की जगह पे ट्वेंटी लिखा, माइनस वाई किया इक्वल्स टू फोर किया, y को इक्वल के इस साइड भेज दो, ये माइनस से प्लस हो जाएगा, ये प्लस इधर हो जाएगा माइनस, सॉल्व कर दो तो सिक्सटीन, तो y आ गया हमारे पास सिक्सटीन। इतनी बात क्लियर हो गई। तो y हमको यहाँ पर सिक्सटीन मिल गया, x हमको यहाँ पर ट्वेंटी मिल गया। गॉट इट, ये बात हो गई हमारी क्लियर। अब देखो ऊपर आ जाओ थोड़ा, हमने x क्या लेट किया था, लेंथ, तो हमें यहाँ पर लेंथ मिल गई, यहाँ लिखा length, length equals to x और x आ गया हमारे पास ट्वेंटी, यहाँ पर कर दिया विड्थ, यहाँ पर आ गया हमारे पास y जो कि है सिक्सटीन, और यही हो गया इसका हमारा आंसर। क्वेश्चन नंबर हमारे पास जो फाइव था समझ में आ गया, कितना सिंपल और ईजी था ना। देखो क्वेश्चन फाइव कंप्लीट, अब आ जाओ क्वेश्चन सिक्स पे। Question six, given the linear equation this, write another linear equation into variable such that the geometrical representation of the pair so formed is intersecting parallel line coincident line. देखो क्वेश्चन कह रहा है कि देखो एक इक्वेशन हमने तुम्हें दे दी, एक लीनियर इक्वेशन हमने तुम्हें दे दी है, अब तुम क्या करो कि दूसरी linear equation in two variable बनाओ और ऐसी बनाओ कि जब हम लोग उसको सॉल्व करें, ग्राफ में रिप्रेजेंट करें, तो पहली कंडीशन क्या होनी चाहिए, इंटरसेक्टिंग होनी चाहिए। फिर दोबारा एक ऐसी इक्वेशन बनाओ कि दोबारा तुम ग्राफ में रिप्रेजेंट करो तो पैरेलल लाइन होनी चाहिए, और फिर तीसरी बार में कोइंसिडेंट होनी चाहिए। इसमें हमें ग्राफ नहीं बनाना है, बट हमें यहाँ पर बनाना क्या है, linear equation in two variable. कैसे, देखो एक इक्वेशन ये दे दी गई है, दूसरी इक्वेशन यहाँ पर है, वैसे ही एक इक्वेशन हमें बता दी गई है, बट हमें दूसरी इक्वेशन ऐसी बनानी है कि ये हमारी तीनों कंडीशन सेटिस्फाई हो जाए। अब कैसे, देखो यहाँ पर इंटरसेक्टिंग लाइन कब होती है, जब हमारा A one upon A two not equal होता है B one upon B two के, ठीक है। पैरेलल कब होता है, जब हमारे पास A one upon A two equal होता है B one upon B two के, but C one upon C two के नहीं होता है। और यहाँ पर कोइंसिडेंट कब होता है, जब हमारे पास ये तीनों आपस में इक्वल होते हैं। तो हमें ऐसी इक्वेशन बनानी होगी कि हमारे पास पहले वाले में ये केस हो जाए, दूसरे में ये केस आ जाए, तीसरे वाले में ये केस आ जाए। अब ये बनेगी कैसे, थोड़ा सा उसको हम लोग समझ लेते हैं। चलो आ जाते हैं हम लोग सोल्यूशन पे। तो यहाँ पर लिखते हैं पहली वाली जो भी हमें गिवन है ना इक्वेशन, उसको हम लिख लेते हैं यहाँ पर। क्वेश्चन सिक्स की हमारे पास इक्वेशन गिवन है यहाँ पर टू एक्स प्लस यहाँ कर दिया हमने three y minus eight equals to हमने कर दिया यहाँ पर ज़ीरो। ये हो गया हमारे पास। अब बनाओगे कैसे, पहले तो देखो क्या पूछ रहा है पहले वाले में, कोइंसिडेंट पूछ रहा है ना, तो यहाँ पे लिखा हमने कोइंसिडेंट, ठीक है, ओके, सॉरी सॉरी इंटरसेक्टिंग है, इंटरसेक्टिंग कब होती है भैया? जब A one upon A two और B one upon B two और C one upon C two ये आपस में इक्वल नहीं होती तब होती है। ठीक है, अब कोई एक ऐसी कंडीशन बनाओ, मतलब ऐसी इक्वेशन बनाओ ताकि ये हमारे इस केस में फिट हो सके। कैसे बनाओगे? देखो यहाँ पर आ जाते हैं, हमारे पास एक इक्वेशन है। अगर हम ऐसा कुछ कर दें, जैसे कि हम यहाँ पर लिख दें, ओके, यहाँ पर कर दे दूसरी, अपने मन से बना दे x कर दें, यहाँ पर कर दिया हमने थ्री वाई कर दिया ना, माइनस हमने टेन कर दिया, इक्वल्स टू ज़ीरो कर दिया। अगर हम लोग इसको A one upon A two के फॉर्म में करते हैं तो यहाँ पर क्या आ रहा है, टू बाई वन आया, और यहाँ पर आ जाएगा B one upon B two के फॉर्म में कर दिया तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा थ्री बाई थ्री हो जाएगा, और ये हो जाएगा C one upon C two के फॉर्म में किया तो यहाँ पर minus eight by minus ten हुआ। तो देखो ये तीनों आपस में इक्वल नहीं है। अब इस तरीके से कोई भी कंडीशन बना सकते हो, कोई भी linear equation in two variable बना सकते हो। एक और एग्जाम्पल पे ले लेते हैं, जैसे कि हमने लिख दिया यहाँ पर टू एक्स, ठीक है, और यहाँ कर दिया प्लस, यहाँ कर दिया हमने सिर्फ वाई कर दिया और इक्वल्स टू कर दिया हमने यहाँ पर, सॉरी सॉरी हाँ यहाँ पर प्लस कर दिया हमने, चलो प्लस कर दिया हमने यहाँ पर फोर। अगर इसको भी आप देखोगे ना तो ये भी आपको क्या दिखेगा, ये इंटरसेक्टिंग दिखेगा। आप कंपेयर करके रेशियो में करके देख लेना। ये तो हमारा पहला वाला हो गया। अब इसी तरह दूसरे वाले में आ जाते हैं। दूसरे में हमें क्या करना है, पैरेलल करना है ना, लिख देते हैं पैरेलल लाइन बननी चाहिए। अब पैरेलल लाइन की कंडीशन क्या होती है भैया, जो A one upon A two होता है वो बराबर होता है B one upon B two के, बट ये दोनों इक्वल नहीं होते हैं C one upon C two के। ऐसा हमें बनाना है। तो यहाँ पर एक तो कंडीशन हमें पता है, मतलब एक हमें लीनियर इक्वेशन पता है जो कि है two x plus three y minus eight equals to zero, ये है, हमें दूसरी बनानी है। तो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, इसका डबल कर दो, सिंपल सी बात है। टू का डबल कर दोगे फोर एक्स आ जाएगा, और यहाँ पर थ्री का डबल कर दोगे सिक्स एक्स, सिक्स वाई आ जाएगा। यहाँ पर कुछ भी लिख दो, यहाँ पर हमने लिख दिया प्लस नाइन लिख दिया, माइनस नाइन लिख दो, कुछ भी लिख दो, यहाँ कर दो ज़ीरो। अब ये जो केस होगा ना, ये हमारा पैरेलल वाला बनेगा कि देखो कैसे, ए वन हो जाएगा हमारे पास अपॉन ए टू हो जाएगा यहाँ पर हमारे पास टू बाई फोर, ठीक है। और यहाँ पर B one upon B two देखो हो जाएगा हमारा थ्री बाई सिक्स, और ये C one upon C two हो जाएगा हमारे पास एट बाई नाइन। अब देखो सॉल्व करोगे वन बाई टू, इसको सॉल्व करोगे वन बाई टू, तो देखो ये दोनों आपस में इक्वल हैं बट ये नहीं है। अब ऐसे कुछ भी कर सकते हो, यहाँ पर फोर किया तो फोर की जगह पे एट कर दो, यहाँ पर ट्वेल्व कर दोगे, और यहाँ पर कुछ भी ऐसा रख दो कि ताकि ये इक्वल ना हो सके, बस हमारा पैरेलल बन जाएगा। अब तीसरे वाले में आ जाओ। अब जो तीसरा है हमारे पास उसमें हमें बनाना है कोइंसिडेंट, ठीक है। इक्वेशन हमारे पास टू एक्स प्लस है three y minus eight equals to हमने कर दिया ज़ीरो।
ये है। अब सोचो इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं, सिंपल है यार, बहुत ईजी है। हमें तीनों में इक्वल करना है, इक्वल करना है तो क्या करो, इन तीनों की जो आप वो कोफिशिएंट देख रहे हो ना, इसको डबल कर दो। टू की जगह में फोर एक्स कर दो, यहाँ पर थ्री की जगह में थ्री का डबल हो जाएगा सिक्स वाई कर दो, यहाँ पर सिक्सटीन कर दो, इक्वल्स टू जीरो कर दो। आप इसे कंपेयर करोगे ना रेशियो में इस तरीके से, तो आपको बिल्कुल सेम दिखेगा। तो आपको मिलेगा A one upon A two बराबर मिल जाएगा B one upon B two के, और ये मिल जाएगा C one upon C two के। बस यही हो जाएगा इसका सोल्यूशन, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया क्वेश्चन नंबर सिक्स। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स हमारा हो गया। अब आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन पे। Question seven, draw the graph of the equation this and this, determine the coordinates of the vertices of the triangle formed by this line and the x axis and set the triangular region. Question कह रहा है कि इन दोनों ट्रायंगल से, सॉरी इन दोनों इक्वेशन से एक ग्राफ बनाओ। कुछ इस तरीके से ये ग्राफ हमारा बनेगा। ये किसी दूसरे क्वेश्चन का ग्राफ है। ग्राफ बनाने के बाद एक्स एक्सिस में जो हमारा ट्रायंगल बनेगा, देखो इसमें ये ट्रायंगल बन रहा है, इस ट्रायंगल को इस तरह से सेट कर दो, उसके बाद इसकी जो वर्टिसेस है ना वो बता दो। ये क्वेश्चन पूछ रहा है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। पहले तो हमें क्या करना पड़ेगा, ग्राफ बनाना। ग्राफ कैसे बनाओगे? ग्राफ बनाने के लिए हमें x और y की वैल्यू पता होना चाहिए, कोऑर्डिनेट पता होना चाहिए, तभी तो हम बना पाएंगे। तो चलो सबसे पहले वही फाइंड करते हैं। तो यहाँ पर लेते हैं पहली वाली इक्वेशन जो कि x minus y plus one वाली, इक्वल्स टू कर दिया हमने ज़ीरो के। अब यहाँ पे लिखा हमने x इक्वल्स टू, ये माइनस का इधर चला जाएगा प्लस, ये प्लस का इधर आ जाएगा माइनस का हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर y की जगह में कोई वैल्यू पुट करो, तो हमने यहाँ पर y की जगह में पुट कर दिया वन, तो यहाँ पर हमें मिल जाएगा x equals to one plus minus one equals to zero. अब हमने y की जगह में पुट कर दिया है टू, तो यहाँ पर मिल जाएगा हमें x equals to two minus one equals to one मिल जाएगा। और हमने y की जगह में पुट कर दिया थ्री, तो यहाँ पर हमें मिल जाएगा x equals to three minus one equals to two हो गया, ये हो गया, ठीक है, ये हमको मिल गया। अब इसकी हम लोग टेबल बना लेते हैं। तो यहाँ पर आ गया x और y। x हमने y जब हमने वन पुट किया तो x हमें ज़ीरो मिला, फिर हमने y में टू पुट किया तब हमें x मिला था वन, फिर हमने y की जगह में थ्री पुट किया था तो हमें x मिल गया था टू। ये हो गया हमारे पास पहले की टेबल। अब इसी तरह दूसरे वाले इक्वेशन में आ जाओ। दूसरी इक्वेशन हमारे पास three x plus two y minus twelve equals to zero है। अब इसको कैसे करोगे, देखो फिर ध्यान से। यहाँ पर ना हम लोग क्या करेंगे, लिखेंगे x equals to two y, ये देखो हमारे पास किसका है, प्लस का है, यहाँ पर आ जाएगा माइनस का हो जाएगा, और ये हो जाएगा हमारे पास प्लस का ट्वेल्व, ठीक है, और यहाँ पर थ्री। देखो इक्वल के साइड इन दोनों को भेजा तो साइन चेंज हो गया। यहाँ पे लिखा हमने x इक्वल्स टू ट्वेल्व पहले लिखा, फिर माइनस कर दिया टू वाई, और यहाँ पर आ गया थ्री। ये देखो मल्टीप्लाई में इधर आ जाएगा डिवाइड में। अब इसे सॉल्व करो। अब हम लोग y की जगह में पहले ज़ीरो पुट करेंगे। अब हम लोग y की जगह में ज़ीरो पुट करेंगे तो देखो क्या आ जाएगा, ज़ीरो, ये ज़ीरो हो जाएगा पूरा। ट्वेल्व थ्री से डिविजिबल है, फोर टाइम चला जाएगा, x हमें फोर मिल जाएगा। फिर y की जगह में हम थ्री पुट करेंगे तो थ्री टू जा क्या हो जाएगा, सिक्स, सिक्स ट्वेल्व से चला जाएगा सिक्स, थ्री टू जा सिक्स, तो हमें x यहाँ पर टू मिल जाएगा। फिर y की जगह में हम लोग पुट कर देंगे सिक्स, ठीक है, क्या पुट करेंगे, सिक्स पुट करेंगे, ट्वेल्व, ट्वेल्व माइनस ट्वेल्व मतलब ज़ीरो, तो y इक्वल्स टू हमें यहाँ पर मिल जाएगा ज़ीरो, ये हमको मिल गया, सॉरी यहाँ पर x मिल जाएगा ज़ीरो। अब हम लोग टेबल बना लेते हैं, तो टेबल बनाया तो यहाँ पर x, यहाँ पर y। अब हमने x की जगह पे y की जगह में ज़ीरो किया तो x हमें फोर मिला। फिर y हमारा क्या था, थ्री, x टू था, y हमारे पास था सिक्स, x हमें मिल गया था ज़ीरो, ये मिला था हमें, ठीक है। चलो अब ये दो हमें टेबल मिल चुके हैं। अब इस टेबल से हम लोग आ जाते हैं ग्राफ में। तो ये रहा हमारे पास ग्राफ। देखो सबसे पहले आपको क्या दिख रहा है, यहाँ पर ज़ीरो और वन दिख रहा है। इसको देखो ज़ीरो वन दिख रहा है कोऑर्डिनेट, तो यहाँ पर ज़ीरो क्या है, x हमारे पास ज़ीरो ये हो जाएगा और y हमारे पास वन ये हो जाएगा, ये पॉइंट हो गया हमारे पास, ठीक है। दूसरा हमारे पास देखो क्या है, x हमारे पास वन है, x हमारा वन ये है और y हमारे पास टू है, टू हमारा आएगा इस पॉइंट में, यहाँ पर ये हो गया। और x हमारे पास टू है, x हमारा ये टू है, y हमारे पास थ्री है, तो ये बनेगा हमारा कुछ ये पॉइंट, ये तीन पॉइंट हो गए हमें मिल गए। अब इसको मिला दो, ये हमने ऐसे मिला दिया, ठीक है। इस पॉइंट का नाम लिख देते हैं, ये है ज़ीरो कॉमा वन, ये हमारे पास वन कॉमा टू और ये है टू कॉमा थ्री है, ये बन गया। अब इस पे आ जाओ, ये x दिख रहा है फोर, ये हो गया हमारे पास फोर, y ज़ीरो है मतलब ये पॉइंट बन रहा है, यहाँ पर होगा फोर कॉमा ज़ीरो, ये टू और थ्री है, x हमारे पास टू है और y हमारे पास क्या है, थ्री है, y हमारा थ्री ये है, मतलब ये वाला पॉइंट हमारा फिर से बन रहा है टू और थ्री वाला, ओके। फिर हमारे पास है x ज़ीरो है और y हमारा सिक्स है, मतलब ये पॉइंट बन रहा है, ठीक है, ज़ीरो कॉमा सिक्स वाला। अब इन तीनों को मिला दो। अब हमने इन तीनों को मिला दिया तो देखो जो हमारा ट्रायंगल बन रहा है, ये ट्रायंगल दिख रहा है आपको, एक ये पॉइंट देखो, अगर इसको ध्यान से देख रहे हो आप, इसको ध्यान से देख रहे हो तो ये एक ट्रायंगल दिखा आपको, एक्स एक्सिस में बन रहा है, ये एक्स एक्सिस होता है, इसमें जो हमारा ट्रायंगल बन रहा है इसके हमें वर्टिसेस बताना है। तो देखो यहाँ पे लिखा हमने वर्टिसेस, वर्टिसेस ये हो जाएगा हमारे पास एक ए, ठीक है, ये क्या है टू कॉमा थ्री, पहला वर्टिसेस ये हो गया, ये है हमारे पास फोर कॉमा ज़ीरो, ये हो जाएगा हमारे पास माइनस वन कॉमा ज़ीरो, ठीक है, माइनस वन कॉमा होगा यहाँ पर। अब यहाँ लिख देते हैं ए जो कि है टू कॉमा थ्री, और यहाँ पर आ गया बी जो कि है हमारे पास फोर कॉमा ज़ीरो, और ये हो जाएगा हमारे पास सी, ये हो जाएगा हमारे पास minus one comma zero. ये हो गया हमारे पास वर्टिसेस। अब क्वेश्चन ने क्या कहा था, जो ट्रायंगल बनेगा उसे सेट कर दो, लो कर दिया सेट, बस ये हो गया हमारे पास सोल्यूशन। देखो ये तो क्वेश्चन बहुत इजी है, बट अगर आप RS Aggarwal के सोल्यूशन को देखोगे ना तो आपसे कहेगा कि भैया ये जो ट्रायंगल है ना, इस ट्रायंगल की एरिया बता दो। इस तरीके के क्वेश्चन RS Aggarwal में आपको मिलेंगे। अगर आप RS Aggarwal को भी सॉल्व करना चाहते हो तो हमने वो सॉल्व कर दिया, इसी चैनल पर पड़ा है, आप आराम से इसके सोल्यूशन देख सकते हो। आप जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे इन क्वेश्चन की उतना ही आपके लिए अच्छा रहेगा और उतने ही अच्छे मार्क्स आपके आएंगे। तो यहाँ पर exercise 3.1 हमने पूरी सॉल्व कर ली है, ठीक है। अगली वीडियो में हम लोग करेंगे exercise 3.2 और 3.2 को भी एक ही वीडियो में निपटा देंगे पूरा। फिर हम लोग करेंगे exercise 3.3 को। अब ये सारे एक्सरसाइज बाद में करेंगे और एक्सरसाइज जो 3.2 होगा इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग करने वाले हैं 3.2।